नमस्ते प्रखर जी, कैसे हैं?
नमस्कार, बहुत बढ़िया हूँ।
बहुत बहुत धन्यवाद समय निकालने के लिए। फाइनली हम <laughs> मिल रहे हैं काफ़ी कोशिशों के बाद।
मिल पा रहे हैं। जी जी,
आपकी पुस्तक हे राम सबको दिखा दूँ, आप भी दिखा दीजिए कवर। काफ़ी बेहतरीन पुस्तक है, काफ़ी मोटी है, तो काफ़ी रिसर्च इसमें गया है और प्रखर जी 2005 से इस पे इस काम पे लगे हुए हैं।
धन्यवाद। जी
आ, अच्छा, इसमें ये इसका जो सब टाइटल है वो है विभाजन, मुसलमान और शरणार्थी। ये तीनों ही जो शब्द हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि जो शुरुआत होती है गांधी वध की, वो कहीं ना कहीं विभाजन जैसे हुआ, जिस तरीके से हुआ और जो उसका परिणाम था शरणार्थी, उसमें कहीं ना कहीं निहित है, जो पाकिस्तान के साथ 155 करोड़ देने की जिद थी और विभिन्न तरीके की जो बातें हम करने वाले हैं।
जी, हाँ हाँ, हम्म। हम्म,
लेकिन मैं चाहूँगा कि आप विभाजन से शुरू करें कि क्यों विभाजन हुआ, जो रिजल्ट थे 1946 के इलेक्शन के, और उसमें किसका रोल ज़्यादा था, और वो कैसे लोग जिन्होंने पाकिस्तान बनाया <laughs> और वो Bharat में रह गए, और वो 1937 से कॉन्ट्रास्ट कीजिए आप उसको, जो इलेक्शन हुआ उसके नतीजे और 1946 के नतीजे।
जी। जी, बिल्कुल। देखिए, मैं पहले आपको जो आपने बुक के टाइटल पे बात की कि इसमें एक सब टाइटल है विभाजन मुसलमानों शरणार्थी। बेसिकली गांधी हत्याकांड की जो पृष्ठभूमि तैयार होती है वो विभाजन की पृष्ठभूमि के साथ ही गांधी हत्याकांड की पृष्ठभूमि भी तैयार होती है, क्योंकि वहीं से जब विभाजन की स्थिति मांग होती है, देश के बंटवारे की मांग होती है, पाकिस्तान की मांग होती है, और गांधी की जो नीतियाँ थी और आखिर में जो बंटवारा होता है, तो गांधी की जो लोकप्रियता थी वो धीरे धीरे विभाजन के होते तक बहुत कम हो जाती है। तो पूरी पृष्ठभूमि जो है वो आ, इस हत्याकांड से सीधे सीधे जुड़ती है, इसलिए इसको मैं सबटाइटल में जगह दी है।
हम्म।
अब आपने बात की पाकिस्तान मूवमेंट की और 1945 और 46 के चुनाव की बात की। वो एक बहुत भारतीय इतिहास की बहुत महत्वपूर्ण घटना है और दुर्भाग्य है कि जो वामपंथी इतिहासकार हैं उन्होंने इस महत्वपूर्ण चुनाव को जो है वो सिर्फ डेढ़ या दो पैराग्राफ में इतिहास की किताबों में बड़ा बताकर निकल जाते हैं। अगर वो इस चुनाव का डिटेल बताएंगे, सच बताएंगे, तो बहुत से नकाब उतर जाएंगे और आज भी जो देश में एक बड़ी जनसंख्या है वो अनईजी फील करने लग जाएगी लग जाएगी।
हम्म।
समुदाय विशेष की जो जनसंख्या है वो अनईजी फील कर जाएगी अगर उस चुनाव की हकीकत मालूम पड़ जाएगी तो। लेकिन आ, मैं एक पत्रकार हूँ, एक रिसर्चर हूँ, इतिहास का मैं विद्यार्थी रहा हूँ, इतिहासकार नहीं हूँ, लेकिन ये मेरा एक रिसर्चर और पत्रकार होने के नाते कर्तव्य बनता है कि जिस चीज़ को छुपाया गया है मैं उसको दिखाऊं या बताऊं। तो 1945-46 का जो चुनाव था, जो आपने सवाल पूछा, तो 1945-46 का जो चुनाव था वो दो तरह का चुनाव हुआ था। पहला चुनाव तो ये था कि जो एक तरह से संविधान सभा के लिए चुनाव होगा, जो उसमें जो सीटें थीं वो दिल्ली में बैठे, एक तरह से लोकसभा कह सकते हो, प्रांतीय असेंबलियों के चुनाव उसमें होने थे।
हम्म।
तो उसमें एक बहुत कम लोग जानते हैं कि उसमें सेपरेट इलेक्टोरेट की व्यवस्था रखी गई थी, मतलब अलग से मुस्लिम रिजर्व सीटें रखी गई थी। तो आज का जो रिजर्वेशन होता है चुनावों में, जो एससी और एसटी के लिए सीटें होती हैं रिजर्व, वैसा नहीं था मामला वो।
हम्म।
मतलब उसमें ये था नियम कि जो मुस्लिम रिजर्व सीटें हैं उसमें मुसलमान तो खड़ा होगा ही, सिर्फ मुसलमान ही खड़ा होगा, उसमें वोट ही डालने का अधिकार भी सिर्फ मुसलमान को रहेगा, मतलब मुसलमान द्वारा मुसलमान चुना जाएगा।
मुसलमान ही वोट करेगा।
तो उन चुनावों में कोई बिजली सड़क पानी पर तो वो चुनाव हुआ नहीं, Bharat के बंटवारे के ऊपर चुनाव था, या तो अखंड Bharat या Bharat के दो टुकड़े। तो हैरानी की बात है कि उस 1945-46 के जो चुनाव थे उसमें 95% मुस्लिम सीटों पर मुस्लिम लीग जीती, और मुस्लिम लीग को वोट देने वाले लोग कोई रावलपिंडी, पेशावर या लाहौर या बलूचिस्तान या अन्य इलाकों के लोग नहीं थे।
हम्म।
मुस्लिम लीग को वोट दिया था लखनऊ के लोगों ने, मुस्लिम लीग को वोट दिया था अलीगढ़ के लोगों ने, मुस्लिम लीग को वोट दिया था बॉम्बे के मुसलमानों ने, मुस्लिम लीग को वोट दिया था दक्षिण Bharat के मुसलमानों ने। तो
और मैं चाहूँगा कि आप और सीटों का भी बताएं किस तरीके से।
वो सीटें तो एकदम ऐसे याद नहीं आती हैं, लेकिन इसमें अगर मैं उस पुस्तक में आप जाएंगे तो उसमें वो चुनाव का जिक्र मिलता है, तो मैं वहाँ से आपको पढ़ के एक बार बताता हूँ।
हम्म। क्योंकि वो स्टार्टलिंग फैक्ट्स है।
हाँ, तो वो बहुत ज़रूरी है।
<laughs>
तो मैं आपको एक बार बता देता हूँ कि आ, ये एक अध्याय है, दसवां अध्याय मेरी पुस्तक का, कि मुसलमान क्यों नहीं गए पाकिस्तान, और पेज नंबर एक सौ इक्यावन से यह अध्याय शुरू होता है।
हम्म।
इसमें मैंने इसके पूरे जो आंकड़े दिए हैं कि जो प्रांतीय असेंबलियों के जो चुनाव थे, ये मैं आपको दिखा देता हूँ दर्शकों को।
हम्म।
ये वो चार्ट है जिससे मालूम पड़ता है कि पाकिस्तान बनाने वाले लोग कौन थे।
हम्म।
तो जो उत्तर प्रदेश था उसमें 66 मुस्लिम रिजर्व सीटें थी, जिसमें से 54 पर मुस्लिम लीग जीती। मतलब हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
फॉर पाकिस्तान वोट पड़ा था बेसिकली।
जो उस समय बॉम्बे प्रोविंस जिसको कहते थे, आज का महाराष्ट्र और गुजरात उसमें आता था, उसमें 30 मुस्लिम रिजर्व सीटें थी, 30 की 30 पर मुस्लिम लीग जीती। और उसमें खास तौर से बताना चाहता हूँ कि मोहम्मद अली जिन्ना बायकला से चुनाव जीते थे, मुंबई का एक इलाका है, वो लाहौर या पेशावर से चुनाव नहीं जीते थे, वो मुंबई के मुसलमानों ने उन्होंने चुनाव जिताया था, और आज भी उस इलाके में बहुत मुस्लिम रहते हैं।
हम्म।
तो जिन्होंने जिन्ना को वोट दिया था, जिनके पुरखों ने, वो वो रह गए, उनके समर्थक यहाँ पर रह गए।
जिन्ना चले गए, यहीं रह, ये बाकी रह गए।
ये साबित होता है। बिहार में 40 मुस्लिम रिजर्व सीटें थी, 34 पर आ, मुस्लिम लीग जीती। पंजाब में 86 मुस्लिम रिजर्व सीटें थी, 73 पर आ, मुस्लिम लीग जीती थी। आज का जो एमपी है उसमें 14 मुस्लिम रिजर्व सीटें थी, 13 पर आ, मुस्लिम लीग जीती। एक सौ उन्नीस बंगाल में थी, 113 पर मुस्लिम लीग जीती। तो इस तरह से पूरे आंकड़े में सबसे रोचक आंकड़ा जो है वो है मद्रास का। उससे मद्रास प्रोविंस जो था उसमें सारा ही दक्षिण Bharat करीब करीब आता था। उसमें 29 रिजर्व सीटें मुस्लिम लीग के लिए रखी गई थी, जिसमें से 29 की 29 मुस्लिम लीग ने जीत ली थी। और आज देख सकते हैं कि कर्नाटक और बाकी इलाकों में कितनी मुस्लिम आबादी आज भी मौजूद है। तो कुल मिला के 492 मुस्लिम रिजर्व सीटें थी प्रोविंशियल इलेक्शन में, जिसमें से 425 पर मुस्लिम लीग जीती। तो ये बहुत चौंकाने वाली बात थी कि इससे बड़ी भारतीय राजनीति में असर हुआ जब इस चुनाव में मुस्लिम लीग को और मुस्लिम लीग को जो मुस्लिम इलाकों में सफलता मिली तो तब इसके नतीजों ने ही पाकिस्तान की नींव रख दी थी।
हम्म।
क्योंकि जब मुस्लिम लीग के भारत के सारे मुसलमानों ने मुस्लिम लीग को वोट दे दिया तो मुस्लिम लीग पूरी तरह से भारतीय मुसलमानों की प्रतिनिधि बन गई।
बन गई।
और मौलाना आज़ाद कांग्रेस के तब अध्यक्ष होते थे। तो मौलाना आज़ाद को जो जिन्ना बार बार कहते थे कि पोस्टर बॉय हैं कांग्रेस के, वो साबित हो गया कि मौलाना आज़ाद का कोई और कांग्रेस का कोई प्रभाव भारत के मुसलमानों पर नहीं है।
वो साबित हो गया। हम्म।
भारत के मुसलमानों के इकलौते नेता जिन्ना है, भारत के मुसलमानों ने साबित कर दिया। और ये भारत के मुसलमान का जब मैं जिक्र कर रहा हूँ तो मैं उन भारतीय इलाकों का जिक्र कर रहा हूँ जो आज भी भारत में हैं और जिनके वंशज आज भी भारत में ही रुके हैं।
हम्म।
और हैरानी की बात है कि ये सब लोग कहते हैं कि सभी का खून शामिल है यहाँ की मिट्टी में, किसी के बाप का हिंदुस्तान नहीं थोड़ी है।
अच्छा, कई लोग हाँ। हम्म। हम्म।
तो इन लोगों को मालूम होना चाहिए कि किसके बाप का कितना खून इस धरती में शामिल है।
किसने बहाया है और किसका बहा है।
हाँ, और ये जो नतीजे हैं बताते हैं कि किसका खून इस धरती में है और किसके खून से पाकिस्तान बना है, सब कुछ इसमें।
अच्छा, ये भी बता दीजिए कि कितने करोड़ मुसलमान उस समय थे और कितने गए, क्योंकि ये भी बोला जाएगा कि अरे ये तो जिन्होंने वोट दिया था वो तो निकल गए।
जी। देखिए नहीं, ये बहुत बड़ी बहुत बड़ी गलतफहमी है और उसको भी मैंने इस पुस्तक में दूर करने की कोशिश की है कि जो भारत में जो जो अखंड भारत था उसकी 25% आबादी जो थी वो मुसलमानों की थी।
हम्म।
करीब करीब उसमें 10 करोड़ के आसपास मुसलमान थे। और उसकी जो आबादी है, अगर हम उस पर देखें कि 1947 में जो मैंने पुस्तक में भी लिखा है, चार्ट भी दिया, पेज नंबर 160 पर है, देख सकते हैं दर्शक इसको। इसमें उस वक्त जब भारत आज़ाद हुआ था तो कम से कम भारत में सवा चार करोड़ मुसलमान थे। जो आज़ाद भारत का जब मैं बात कर रहा हूँ तो ये जो भारत का जो वर्तमान नक्शा है, इस नक्शे के अंदर सवा चार करोड़ मुसलमान थे पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस तक।
आज़ाद भारत में। ठीक।
अब इसमें से कितने मुसलमान पाकिस्तान गए, तो ये मैंने पाकिस्तान का जो आधिकारिक आंकड़ा, क्योंकि उन्होंने एक डिपार्टमेंट जैसा हमने भी बनाया था, पुनर्वास मंत्रालय और राहत और पुनर्वास शरणार्थी मंत्रालय बनाया था, ऐसे उन्होंने भी बनाया था।
हाँ। हम्म।
तो उसके पास पूरा डेटा था कि किस भारत के किस इलाके से कितने मुसलमान जो है पाकिस्तान पहुंचे, तो वो डेटा भी मैंने दिया है। तो भारत से कुल मिला के एक तरह से सिर्फ बहत्तर लाख मुसलमान, मतलब सवा चार करोड़ मुसलमान भारत में मौजूद थे पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस तक। बंटवारे के बाद सिर्फ बहत्तर लाख मुसलमान जो है पाकिस्तान गए और इसमें से जी हाँ, एक चौथाई भी नहीं गए।
मतलब एक चौथाई भी नहीं गए,
इसके बाद फिर धीरे धीरे और भी गए, मतलब बीस एक लाख और गए होंगे उन्नीस सौ इक्यावन और पचास साठ के दशक तक भी लोग जाते रहे, लेकिन एक चौथाई नहीं होता।
फिर भी एक चौथाई नहीं होता।
और इसमें से देखिए, इसमें सबसे चौंकाने वाली बात जो आपको अभी सामने आएगी कि जो मैक्सिमम मुसलमान जो गया, जो बहत्तर लाख मुसलमान गए पाकिस्तान, उनमें से पचपन लाख मुसलमान सिर्फ पंजाब के थे। मतलब पंजाब में ही हिंसा हुई थी। जो जो भारतीय इलाकों में मुसलमानों के खिलाफ जो अगर हिंसा हुई है, जिसको मैं साफ साफ बताता हूँ, तो वो सिर्फ पंजाब के ही इलाकों में हिंसा हुई है, जिससे पंजाब जो था वो पूरी तरह से उसका जो मुस्लिम जो पॉपुलेशन थी उसका पूरा की पूरा वो पाकिस्तान चला गया।
हम्म। और पंजाब जब हम बात
इसलिए आज भी आप जब पंजाब की मुस्लिम पॉपुलेशन देखेंगे तो काफ़ी कम मिलेगी।
एक डिस्ट्रिक्ट है, वो भी अभी जो नई डिस्ट्रिक्ट बनी है मलेरकोटला।
हाँ, मतलब हाँ, वो मलेरकोटला है। और मलेरकोटला के मुसलमानों को इसलिए नहीं आ, आ, मारा गया या उनके ऊपर हमले नहीं हुए कि मलेरकोटला के मुसलमानों का एक बहुत अच्छा रिकॉर्ड था।
हम्म।
वहाँ के नवाब ने गुरुओं की लिए तो बड़ी सेवा करी थी उनकी, तो उनके प्रति सिखों का एक सॉफ्ट कॉर्नर था, इसलिए मलेरकोटला के मुसलमानों को नहीं मारा, सिखों ने हमला किया या हिंदुओं ने हमला किया, लेकिन बाकी पूरे पंजाब से तो जो बहत्तर लाख मुसलमान पाकिस्तान गए, पचपन लाख उसमें
हम्म। सिर्फ प, पंजाब के थे।
पंजाब के थे। अब कितने,
और ये पंजाब में फिर वो हरियाणा और हिमाचल का भी एरिया था।
हाँ हरियाणा हिमाचल का हिस्सा था।
हम्म।
जैसे मैं आपको एक इंटरेस्टिंग बात बता दूं कि इंजमाम उल हक का जो परिवार है वो हिसार से गया था, अब वो हरियाणा में आता है।
अच्छा।
हाँ, तो अब ये अब मैं आगे की बात करता हूँ। पश्चिम बंगाल, बिहार और उड़ीसा से सात लाख मुसलमान गए।
हाँ।
मतलब जो पश्चिम बंग, जो बंगाल था वो गढ़ था, डायरेक्ट एक्शन डे किया था, गढ़ था वो मुस्लिम लीग का, वहां से सिर्फ सात लाख मुसलमान पूर्वी पाकिस्तान उस तरफ गए।
जहाँ पे दूसरे नंबर की
उत्तर प्रदेश और दिल्ली, जहां से असली खाद पानी पाकिस्तान के आंदोलन को यहाँ के मुसलमानों ने दिया था, यहाँ से सिर्फ चार लाख पैंसठ हजार मुसलमान पाकिस्तान गए। राजस्थान से मुसलमान, खासकर भरतपुर और अलवर में बहुत दंगा हुआ था मेवातियों के खिलाफ, मेवाती मुसलमान के खिलाफ, तो वहाँ से काफ़ी पलायन हुआ था, लेकिन वो भी सिर्फ दो लाख पैंतीस हज़ार मुसलमान राजस्थान के इलाके से, राजपूताना जिसको कहते हैं, पाकिस्तान गए। महाराष्ट्र, गुजरात, जहाँ से जिन्ना चुनाव जीते थे, जिन्ना जहाँ के रहने वाले थे,
सारी की सारी सीटें जीते थे।
हाँ सारी की सारी सीटें जीते थे, वहाँ से सिर्फ एक लाख साठ हज़ार मुसलमान गए। भोपाल और हैदराबाद, जो जिन्ना के भोपाल नवाब और हैदराबाद के नवाब, जिन्होंने जिन्ना को पैसों से तोल दिया था और जिनके पैसों के दम पर जिन्ना ने पूरा पाकिस्तान मूवमेंट चलाया और पाकिस्तान की नींव रखी।
हाँ।
ये भोपाल नवाब के बारे में इंटरेस्टिंग बात बता दूं कि जिस तरह से राहुल गांधी के परनाना जवाहरलाल नेहरू हैं, ऐसे ही सैफ अली खान के जो परनाना थे वो भोपाल के नवाब हमीदुल्ला खान थे, जिन्ना के राइट हैंड थे वो।
हम्म। हाँ।
वो आज़ादी के बाद कभी पाकिस्तान नहीं गए, भोपाल में रहे, भोपाल में उनकी कब्र है। तो भोपाल और हैदराबाद से सिर्फ पंचानवे हज़ार मुसलमान गए और तमिलनाडु, केरल और कर्नाटक, जहाँ से पूरी एक तरफा सीटें मुस्लिम लीग को मिली थी, यहाँ से सिर्फ अठारह हज़ार मुसलमान गए। तो इसलिए आप देखते हो कि पाकिस्तान में कोई भी साउथ इंडियन ओरिजिन का आपको मुसलमान नज़र नहीं आएगा। पाकिस्तान में ज़्यादातर जो भारत से गए मुसलमान हैं वो अक्सर पंजाबी मुसलमान होंगे और उनको वो मुहाजिर नहीं कहते क्योंकि वो वहाँ पे रच बस गए वहाँ के उसमें।
हम्म।
बाकी जो इलाकों से मुसलमान गए उनको उन्होंने कराची और सिंध के इलाकों में बसाया, उनको वो मुहाजिर कहते हैं। तो ये चीज़ मालूम होना चाहिए कि जिन्होंने पाकिस्तान बनाया था वो कभी पाकिस्तान गए ही नहीं। जी
हम्म। और अब आती है बात फिर शरणार्थी।
जी
अब ये तो गए नहीं, हमारे उधर जो हिंदू थे वो यहाँ पे आने को मजबूर हुए।
हम्म। हम्म बिल्कुल।
जिस तरीके से उनकी हत्या की गई, उनके फैमिली के साथ बर्ताव किया गया, खदेड़ा है उनको, बेसिकली मजबूर किया गया, नहीं तो कोई छोड़ना नहीं चाहता अपना घर।
बिल्कुल। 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 बिल्कुल।
अब वो यहाँ पे आते हैं, ये पृष्ठभूमि बन रही है गांधी वध की। मैं बता दूं कि डिस्कशन हमारा गांधी वध पे है, शुरुआत यहाँ से होती है।
जी। हम्म। हम्म।
अब शरणार्थी यहाँ पे आते हैं तो गांधी की जो हरकतें होती हैं उसके बाद, पार्टीशन के बाद, और उनका जो एटीट्यूड है शरणार्थियों के प्रति और पाकिस्तान के प्रति और मुसलमानों के प्रति, उसके कारण जो बीज बोए जाते हैं घृणा के गांधी के प्रति, उसके बारे में थोड़ा डिटेल में बताइए।
हम्म। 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 देखिए क्या हुआ कि जब वहाँ से जब हिंदू और सिख शरणार्थी भारत में आए और यहाँ से जो बहत्तर लाख मुसलमान पाकिस्तान गए, तो एक एक अंडरस्टैंडिंग थी दोनों सरकारों की कि जो संपत्ति वहाँ के हिंदुओं ने छोड़ी है उन्हीं संपत्तियों में यहाँ के आ, मुसलमानों को बस बचाया बस बसाया गया। आपने कई बार वहाँ पे कॉमेडी करते हुए देखा होगा, कराची के कुछ कॉमेडियन ये भी कॉमेडी करते हैं कि हमने ताला तोड़कर ये एक हिंदू का घर था हमने ले लिया।
हम्म।
तो यही एक तरीका था कि जब वहाँ से शरणार्थी, जो मुस्लिम शरणार्थी वहाँ पहुँचे पाकिस्तान, तो वहाँ के उन जो हिंदुओं की जगह थी जो खाली छूट गई थी वहाँ पे घर उनको दे दिए गए कि दोनों सरकारों के पास संसाधन नहीं थे। कराची में तो ये तक हुआ था, कराची से पहला पलायन शुरू नहीं हुआ था। कराची तक में हिंदू सुरक्षित महसूस कर रहे थे, खासकर सिंध में, क्योंकि वहाँ पर पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा थी हिंदुओं की।
हम्म।
तो जब वो भाग नहीं रहे थे, तो जब मुसलमान जब यहाँ से जो पहुँचे और जिनको कराची की तरफ बसाया गया, तो मुसलमानों को ज़बरदस्ती हिंदुओं के घर में रखवा दिया गया कि भाई तुम्हारा अगर चार कमरे का घर है तो दो कमरे तुम्हें मुसलमान को देने पड़ेंगे। तो ये जब सब होने लगा तो कराची से भी पलायन और सिंध से भी हिंदू भाग भाग के आने लगे। तो होना क्या, बिल्कुल उनके घरों में घुसा देते थे कि आपको दो घर अब इनको मुसलमानों को दो आप जो भारत से आए।
ऐसा ऐसा हुआ है?
तो इस तरह से छोड़ छोड़ कर वो वहाँ से भागना शुरू हो गए। तो एक बड़ी तादाद में जब शरणार्थी भारत में आ गए तो दिल्ली के अंदर कई घर, दिल्ली से जो पलायन करके मुस्लिम गए थे वो खाली पड़े हुए थे मुसलमानों के घर। तो नियम के मुताबिक और एक आपसी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक वो घर हिंदू शरणार्थियों को मुसलमानों के घर दे दिए जाने चाहिए थे, लेकिन गांधी जी इसका विरोध करते थे। गांधी
क्या इसी वजह से जो आजकल जो कॉलोनी बनी है नई नई, हर हर दिल्ली के हर एरिया में आपको मिलेगी शरणार्थियों की अलग कॉलोनियाँ बनी है।
हाँ। हाँ। हाँ बिल्कुल अलग कॉलोनी इसलिए बनी।
हाँ।
तो क्योंकि उनको मुसलमानों के घर नहीं दिए गए, गांधी उसका विरोध करते तो गांधी का जो पूरा व्यवहार था शरणार्थियों के लिए, क्योंकि शरणार्थियों के मन में बड़ी उम्मीद, हालांकि वो बहुत दुखी थे, वो गांधी को जिम्मेदार मानते थे पार्टीशन का, कि गांधी ने पार्टीशन रोकने के लिए वो सब नहीं किया जो उन्हें करना चाहिए था।
हम्म।
उन्हें आमरण अनशन करना चाहिए था, एक आंदोलन करना चाहिए था, नेहरू और पटेल पर दबाव बनाना चाहिए था, अंग्रेज़ों पर दबाव बनाना चाहिए था। गांधी उस पर नाकाम हुए, तो इससे तो शरणार्थी दुखी थे, क्योंकि उन्होंने तो भारत का बंटवारा नहीं मांगा था। अगर मुसलमान यहाँ से गए थे तो उन लोगों ने तो पाकिस्तान की मांग को माना था ना, लेकिन वहाँ के रहने वाले तो हिंदुओं ने नहीं मांगा था, लेकिन तो भी उन्हें भुगतना पड़ा।
हम्म।
तो गांधी से वो नाराज थे, लेकिन फिर भी उन्हें उम्मीद थी कि जब हम अपनी धरती पर, जो हमारा नई धरती, अब नया देश जो बनने वाला है, हम वहाँ जहाँ पहुँचेंगे तो हमें बापू से प्यार मिलेगा, हमें बापू से वो सहयोग मिलेगा, हमारी सरकार हमें सहयोग करेगी, हमें फिर से बसाएगी, नई ज़िंदगी हम शुरू कर पाएंगे जहाँ पे हम सुरक्षित रहेंगे अपने भाइयों के बीच में।
हम्म।
लेकिन उनकी उम्मीदें जब वो दिल्ली और पंजाब आए तो टूट गई, क्योंकि गांधी का व्यवहार बहुत ही बेरुखा, बहुत ही बेरुखी से वो शरणार्थियों से पेश आते थे। मैं छोटे मोटे एग्जाम्पल अगर आपको बताऊं कि एक बार उन्होंने कहा कि जब से पंजाबी और सिख शरणार्थी भारत में आ गए, दिल्ली में आ गए हैं, तब से दिल्ली में शराब बहुत बिकने लगी। एक जगह पर उन्होंने कहा कि सिख शरणार्थी शराब पीते हैं और शराब पीकर सड़कों पर तलवार लहराते हुए घूमते हैं, इससे बाकी लोग डर जाते हैं। कई जगह पर उन्होंने कहा कि चांदनी चौक में जो है ये नॉन वेज की दुकानें शरणार्थियों ने लगा ली है, सिखों ने। उनने ये तक कहा कि ये मोल भाव करते हैं, किराने वालों से सस्ते में सामान लेते हैं, तांगे वालों से कम पैसे में बैठना चाहते हैं। और तो और उन्होंने ये तक आरोप लगा दिया, एक जगह पर पुस्तक में लिखा हुआ है कि बिरला भवन में जो लोग मेरे से शरणार्थी लोग जो मुझसे मिलने के लिए, सुनने के लिए आते हैं, वो भी बिरला जी के जो कि घनश्याम दास बिरला की कोठी थी वो, उसमें पेड़ और फलों के पेड़ लगे थे।
हम्म।
तो गांधी ने ये तक आरोप लगाया कि जो आप लोग आते हो, शरणार्थी आते हैं, ये यहाँ के फल चुरा लेते हैं पेड़ों से तोड़कर। तो गांधी का जो व्यवहार था वो दिन ब दिन रूखा होता जा रहा था। गांधी कभी जब कहते थे कि नहीं, वो ये कहते थे गांधी कि आप आ गए हैं, आप वापस जाइए, और वहाँ जो मुसलमान आ गए चले गए उनको वापस यहाँ पर बुलाइए। तो शरणार्थी कहते हैं कि हम आपके कहने में आना जाना ही करते रहे, मतलब हम क्या करें, हम और हम जब Bharat आ गए हैं तो हमको अब वो क्यों स्वीकार करेंगे, आप हमें भेड़ियों के हवाले क्यों कर रहे हैं? तो गांधी की ये जिद थी कि जितने शरणार्थी Bharat में आए हैं इनको वापस भेज दिया जाए। और ये बाकायदा कांग्रेस में प्रस्ताव पारित करवाया उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी के बाद जो कांग्रेस का पहला अधिवेशन होता है उसमें गांधी खुद लिखते हैं, और प्यारेलाल नैयर ने इसको कोट किया, मैंने पुस्तक में कोट किया कि प्रस्ताव पारित करवाया कि जितने शरणार्थी Bharat आए हैं, हिंदू शरणार्थी और सिख शरणार्थी, इनको वापस पाकिस्तान सुरक्षित भेजा जाए और जो मुसलमान पाकिस्तान चले गए उन्हें वापस Bharat लेकर आया जाए।
हम्म।
तो ये इस तरह की नॉन प्रैक्टिकल बातें जब गांधी उनसे करते थे तो उनके मन में बड़ा आक्रोश उत्पन्न होता था।
हम्म।
और उनको घरों में, खासकर एक जगह का जिक्र मैं करता हूँ कि जब आखिरी अनशन उन्होंने किया तो Godse तब तक दिल्ली आ चुका था। जब आखिरी, तो उनकी एक शर्त थी कि जितनी मस्जिदें और जितने, क्योंकि मस्जिदें भी खाली हो गई थी, कई इलाकों की खाली थी, तो उन्होंने शरण ले ली। देखिए क्या होता है, ये धार्मिक स्थल हमेशा आपदा के समय काम आते हैं।
हम्म।
तो लोगों ने मंदिरों में भी शरण ली, लोगों ने गुरुद्वारों में भी शरण ली, जब वहाँ जगह कम हो गई तो मस्जिदों में भी शरण ले ली हिंदू शरणार्थियों ने। लेकिन गांधी के आदेश के बाद सरकार ने उनको ठंड में खींच खींच कर बाहर निकाला। और ये 1948 की जो जनवरी थी वो बहुत ही ठंडा महीना था, उसने कई सालों का रिकॉर्ड तोड़ा था। और सबसे मतलब प्रकृति का प्रकोप शरणार्थियों पर ऐसा था कि जनवरी में दिल्ली में कभी पानी नहीं बरसता है, उस जनवरी 1948 में गांधी की मृत्यु के पहले का जो महीना था उसमें पानी भी बरस रहा था ठंड के साथ। तो शरणार्थियों को रहने की जगह नहीं थी, वो मस्जिदों से खींच खींच के बाहर निकाला। और ये दृश्य Godse ने खुद देखा, उसने अदालत में अपने बयान में कहा कि मैंने ये दृश्य देखा तो मैं हिल गया। तो शरणार्थियों के साथ जो व्यवहार हो रहा था उससे सारे लोग नाराज थे, बहुत ही अमानवीय व्यवहार हो रहा था। उसमें गांधी शामिल नहीं थे, इसमें नेहरू भी शामिल थे।
हम्म।
मैं आप एक बहुत बड़े पत्रकार Bharat के हुए हैं और मैं निसंकोच ये बात कहना चाहता हूँ कि आज़ाद Bharat ही नहीं, पूरे Bharat के, आधुनिक Bharat के इतिहास का कोई सबसे महान पत्रकार हुआ है। मैं एक पत्रकार हूँ इसलिए कह सकता हूँ, तो वो दुर्गादास है। तो दुर्गादास ने जो अपनी पुस्तक लिखी उसमें उन्होंने लिखा है कि दुर्गादास बहुत बड़े पत्रकार थे, उनके सीधे नेहरू और गांधी और पटेल और जिन्ना यहाँ तक लियाकत अली सबसे वो डायरेक्ट बातचीत करते थे, बहुत बड़े जर्नलिस्ट थे वो। तो चूंकि दुर्गादास भी पंजाबी समुदाय से आते थे तो एक कमेटी बनी जिसमें पंजाब नेशनल बैंक के अध्यक्ष भी थे, वो भी थे, कि हम शरणार्थियों को कैसे बसा सकते हैं, कि उनके प्लान उन लोगों ने बनाया, वो नेहरू से मिलने पहुंचे। तो अपनी पुस्तक में लिखते हैं कि जो हमने बोला कि हमें दिल्ली से सात मील के इलाके के आसपास कोई एक जगह दे दीजिए जहाँ पे हम शरणार्थियों के लिए पूरा एक शहर या एक पूरा मोहल्ला, एक बड़ा मोहल्ला बसा सकें और उस पर हम काम शुरू कर दें, सरकार उसमें हमारी सरकारी मदद करेगी, सरकारी बनाएगी, एक प्लान लेकर गए।
हम्म।
तो नेहरू तमतमा उठे, बकौल ये Prakhar Shrivastava नहीं कह रहा है ये बात, ये बात दुर्गादास जी ने कही है। तो दुर्गादास अपनी पुस्तक में लिखते हैं कि नेहरू तमतमा गए और नेहरू ने गुस्से में कहा कि सात मील, मैं सत्तर मील तक इन पंजाबियों को दिल्ली में नहीं बसने दूंगा।
हम्म।
तो इस तरह का नफरत का भाव था, जो लोग सब कुछ अपना लुटा कर आ गए, जिनकी कोई अपराध नहीं था, जो जानते नहीं थे कि जिन्ना, माउंटबेटन, सरदार पटेल, नेहरू और गांधी के बीच में क्या डील हुई है, वो किसी रेड क्लिफ को नहीं जानते थे जो एक रात दिल्ली, एक रात ब्रिटेन से आया, उसने एक तरफ लकीर खींच दी और कह दिया कि ये पाकिस्तान है, ये Bharat है। उनको कुछ नहीं मालूम था, उन्होंने कभी पाकिस्तान नहीं मांगा था। लेकिन गांधी कहते थे कि पाकिस्तान मेरी लाश पर बनेगा, लेकिन अगर जितने लोग मरे थे गांधी की विभाजन के दौरान, अगर उनमें से एक भी लाश अगर बोल पाती तो वो ये कहती कि बापू देखो आपकी लाश पर पाकिस्तान नहीं बना, देखो मेरी लाश पर पाकिस्तान बना।
गा और पाक
उनकी लाश पर पाकिस्तान बना, बापू की लाश पर पाकिस्तान नहीं बना। और उनके साथ ये व्यवहार इस देश में अपने लोगों द्वारा, उनके नेताओं द्वारा किया जा रहा था। तो ये एक बहुत बड़ा एंगल गांधी की हत्या के लिए बनता है।
ये तो और ये सिर्फ जो गांधी की इरेलीवेंस थी वो सिर्फ लोगों में नहीं थी, वो कांग्रेस पार्टी के अंदर भी इरेलीवेंट हो गए थे।
बिल्कुल इसलिए हो गए थे क्योंकि उसको सबूत मिलते हैं। जब हम, क्योंकि देखिए जो मैंने पुस्तक लिखी उसकी खास बात यह है कि मैंने आज के दौर के किसी भी व्यक्ति की बातों का या उस दौर हवाला नहीं लिया। मैंने पुस्तक उस वक्त के लोगों के द्वारा जो उन्होंने देख रहे थे, जो बोला, लिखा, छपा, उसके आधार पर लिखी है।
हम्म।
जो उस वक्त के नेताओं ने अपने संस्मरण लिखे, उस वक्त के पत्रकारों ने जो संस्मरण लिखे, उस वक्त के जो अंग्रेज़ अधिकारियों ने, भारतीय अधिकारियों ने, जो अंग्रेज़ माउंटबेटन के जो स्टाफ था उसने जो लिखा, उस वक्त के नेताओं ने जो लिखा, उस वक्त जो अखबारों में छपा था, उसके आधार पर ऐसे 500 दस्तावेजों की मदद से मैंने फर्स्ट हैंड अकाउंट इसको आप कह सकते हैं वो लिखा है।
हम्म।
तो गांधी के सम, गांधी की स्थिति कांग्रेस में क्या हो गई थी, इसका वर्णन बहुत अलग अलग जगहों पे मिलता है। इस बात को लोहिया भी लिखते हैं कि गांधी कितने अप्रासंगिक अपने पार्टी के अंदर हो गए थे।
हम्म।
मौलाना आज़ाद लिखते हैं कि गांधी की बड़ी से बड़ी अपीलों का एक समय, छोटी से छोटी अपीलों का बहुत असर होता था एक ज़माने में, लेकिन आज़ादी के आते आते उनकी बड़ी से बड़ी अपीलों का असर नहीं होता था। गांधी निराश दिखते थे। प्यारेलाल नैयर जो गांधी के पर्सनल सेक्रेटरी थे, जो 24 घंटे गांधी के साथ रहते थे, वो लिखते कि गांधी अपने अंतिम दिनों में तेजहीन हो गए थे, उनके चेहरे की चमक चली गई थी। सरदार पटेल के बारे में मौलाना आज़ाद लिखते हैं कि एक बार जब मीटिंग चल रही थी तीनों की, जब आखिरी अनशन की बात गांधी ने ऐलान कर दिया था, तो सरदार पटेल और गांधी के बीच में बहुत तीखी बहस हुई और सरदार पटेल बहुत ऊंची आवाज़ में उनसे बात करने लगे।
हम्म।
ये मौलाना आज़ाद ने इंडिया विन्स फ्रीडम में लिखा है। तो मौलाना आज़ाद लिखते हैं कि मैंने सरदार को रोका, सरदार पटेल को रोका, मैंने कि आप जिस भाषा का इस्तेमाल कर रहे हो उससे बापू को तकलीफ पहुंचेगी।
हम्म।
तो मौलाना, तो सरदार पटेल उठ खड़े हुए, ऐसा मौलाना आज़ाद लिखते हैं, और उठकर जाने लगे। तो मैंने, तो मौलाना आज़ाद ने उनसे कहा, वो लिखते हैं कि मैंने उनसे कहा कि सरदार अभी आपको बॉम्बे नहीं जाना चाहिए, दिल्ली में आपकी ज़रूरत है।
हम्म।
तो सरदार पटेल ने कह दिया गांधी के मुंह पर, बोला मैं दिल्ली में रुक कर क्या करूँगा, मैं बॉम्बे जा रहा हूँ क्योंकि बापू ने तय कर लिया है कि वह हिंदुओं के मुंह पर कालिख पोत, पोतना चाहते हैं। तो उनके जो सबसे बड़े शिष्य थे सरदार पटेल, तो पूरे 1920 के दशक के बाद उनकी हर बात को मानते थे, वो भी आखिरी आखिरी में दोनों गांधी और पटेल के संबंध अपने सबसे निचले स्तर पर पहुंच गए थे। गांधी की जो मांगे थी वो ठुकराने लगे थे। एक जगह पे लुई फिशर लिखते हैं, गांधी के बहुत अच्छे मित्र थे और हमें अमेरिकी पत्रकार थे, उन्होंने पुस्तक लिखी है जिसके आधार पर गांधी फिल्म बनी है हॉलीवुड वाली। तो उसमें वो लिखते हैं कि जब कांग्रेस अध्यक्ष का चुनाव हो रहा था, कृपलानी अध्यक्ष बन गए थे नेहरू के बाद, तो कृपलानी और नेहरू और पटेल की आपस में बनी नहीं, तो कृपलानी ने इस्तीफा दे दिया।
हम्म।
तो गांधी की इच्छा थी कि आचार्य नरेंद्र देव को कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया जाए, और ये इच्छा उन्होंने नेहरू और पटेल को बता दी थी, लेकिन इन दोनों ने वो इच्छा नहीं मानी और राजेंद्र प्रसाद को उम्मीदवार बना दिया, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को।
हम्म।
तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को गांधी ने मिलने बुलाया और बोला तुम अपना नाम वापस ले लो। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने भी उनकी बात नहीं मानी। बोले उनके तीन खास खास जो शिष्य थे, वो नेहरू थे, वो पटेल थे और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, तीनों ने उनकी बात नहीं मानी और आचार्य नरेंद्र कांग्रेस अध्यक्ष नहीं बन पाए, राजेंद्र प्रसाद बन गए। और लुई फिशर लिखते हैं कि कांग्रेस के नेतृत्व ने गांधी को अप्रासंगिक इस चुनाव के दौरान कर दिया। तो ऐसी सैकड़ों एग्जाम्पल्स हैं, सैकड़ों उदाहरण हैं कि कांग्रेस के अंदर गांधी की बात नहीं सुनी जाती थी और आम जनता भी उनकी बात नहीं सुन रही थी। ये मिथ है जो हमारे इतिहासकारों ने तैयार कर दिया है।
हम्म।
मैं बहुत ही जिम्मेदारी के साथ ये कहना चाहता हूँ, क्योंकि मैं एक पत्रकार हूँ और मैं किसी चीज़ को लेकर बायस नहीं हो सकता, कि godse ने गांधी को तीस जन तीस जनवरी की शाम पाँच बजकर सत्रह मिनट पर गोली मारी। तीस जनवरी की शाम पाँच बजकर सोलह मिनट, मतलब गांधी की मृत्यु से एक मिनट पहले तक, गांधी अपने पूरे जीवन की जो उनकी लोकप्रियता का ग्राफ था वो उस वक्त सबसे निचले स्तर पर था। ये बहुत सोच समझ के बात कर रहा हूं। गांधी तीस जनवरी, फिर से दोहरा रहा हूं, गांधी तीस जनवरी 1948 की शाम पांच बजकर सोलह मिनट पर उनकी मृत्यु से एक मिनट पहले तक अपनी उनकी जो लोकप्रियता थी, उनके पूरे जीवन की जो लोकप्रियता का ग्राफ बनाया जाए तो सबसे निचले स्तर पर था।
हम्म।
वहां पे ये वर्णन मिलते हैं। ये एक मार्गरेट ब्रुक वाइट है, अगर आपने गांधी फिल्म देखी होगी तो आखिरी में गांधी की तस्वीर जो खींची थी, गांधी की आखिरी तस्वीर और आखिरी इंटरव्यू उन्हीं ने लिया था।
लास्ट। हम्म।
उसको गांधी फिल्म में भी बड़ा बड़ा अच्छे ढंग से उनका चरित्र दिखाया गया। वो बहुत बड़ी जर्नलिस्ट थी लाइफ मैगजीन की, और पूरे एक महीना जो बिरला भवन में और ये सब उन्होंने अपनी आंखों से देखा था। और पार्टीशन की जो बहुत अच्छी तस्वीर है जिसमें एक माँ एक बेटे के कंधे पे बैठी हुई है, दो भाई अपनी एक माँ को टोकरी में ले जा रहे हैं, वो सब उनकी खींची हुई तस्वीर है।
हम्म।
ज़बरदस्त। उनने हिटलर के नाजी कैंप की भी ज़बरदस्त तस्वीरें खींची थी जिससे दुनिया को हिटलर का सच मालूम पड़ा था। बहुत महान पत्रकार थी। तो एक महीने वो आखिरी समय में गांधी और उस पूरे परिवेश को उन्होंने दिल्ली को देखा। उन्होंने अपनी पुस्तक जो लिखी है उसमें वर्णन करती है कि जो चर्चा ये होती थी कि ये बात कि मजदूरों के पास जब वो गई तो मजदूर बोले कि हम उनके पास क्यों जाएं, तो बिरला सेठ की रोटी खाते हैं हम, हमारी बात थोड़ा सुनते हैं।
सूट बूट वाले सरकार। <laughs>
हाँ, तो इस तरह की मार्गरेट ब्रुक वाइट ने बातें लिखी कि किस तरह से बाहर नारे लगते थे, नेहरू भीड़ में घुसते थे, पुलिस डंडे मारती थी शरणार्थियों को, तब भी वो गांधी के खिलाफ नारे लगाते थे, मरता है तो मरने दो, गांधी को मरने दो।
खुद कपूर आयोग ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है, ब्रजकिशोर चांदीवाला जो गांधी जी के लिए बकरी के दूध का इंतजाम करते थे और गांधी का ग्वाला उनको कहा जाता था मजाक मजाक में, वो लिखते हैं कि एक रात पूरी शरणार्थियों की भीड़ ने बिरला भवन को घेर लिया।
हम्म।
अगर प्रधानमंत्री नेहरू भीड़ में घुस के भीड़ को काबू में नहीं करते और भीड़ पे के साथ धक्का मुक्की नहीं करते पंडित नेहरू, तो शायद भीड़ उस दिन बिरला भवन के अंदर घुस जाती और गांधी पे हमला कर देती। ऐसे ही हमला कलकत्ता में हुआ था, इसमें गांधी की जान जाते जाते बची थी। तो आज़ाद भारत में जो मॉब लिंचिंग की शुरुआत हुई वो तो राष्ट्रपिता के साथ हो रही थी।
हम्म।
अब इस सत्य को आपसे छुपाया जाता है, लेकिन जब दस्तावेज आप पढ़ते हो, शरणार्थियों के प्रदर्शन पढ़ते हो, तो ये सब मालूम पड़ता है। गांधी का जो आखिरी अनशन था, जिसमें एक बहुत बड़ा जुलूस गांधी के समर्थन में निकला कि गांधी को अपना अनशन तोड़ देना चाहिए, तो उस जुलूस में उस जुलूस में देखिए क्या गांधी के जब अनशन होते थे तो अंग्रेज सरकार भी दबाव में आ जाती थी।
हाँ, कांग्रेस वालों ने निकलवाया था वो।
पुणे में जब उन्होंने जेल में अनशन किया था, हमारा अनशन, और उसके बाद बीमार पड़ गए थे और लग रहा था कि गांधी की स्थिति बहुत खराब हो गई थी, तो अंग्रेज सरकार ने उनको रिहा कर दिया था।
हम्म।
तो गांधी से तो जो अंग्रेज सरकार भी उनके अनशन से डरती थी, और अब तो उनकी खुद की सरकार थी। तो जब गांधी अनशन करते थे तो पूरा सरकारी सिस्टम माहौल बनाने में लग जाता था। और ये कलकत्ता में भी हुआ, दिल्ली में भी हुआ।
हम्म।
दिल्ली में सरकारी कर्मचारियों को बोला गया, ये मार्गरेट ब्रुक वाइट की पुस्तक में लिखा हुआ है कि किस किस विभाग के कर्मचारी, डाक विभाग के, रेलवे विभाग के, उनको छुट्टी देकर बोला गया कि नहीं आपको इस अनशन के खिल अनशन बापू तोड़ दें, इसके लिए एक रैली निकल रही है, इसमें आपको शामिल होना है। तो इस तरह से गांधी के अनशन को सफल बनाने के लिए और एक झूठा एक माहौल तैयार कराने के लिए इस तरह की कोशिशें होती थी।
हम्म।
तो ये सब दस्तावेजों के अंदर अब सामने आ रहा है।
जबकि सच्चाई ग्राउंड पे बिल्कुल अलग थी।
बिल्कुल, गांधी अपनी लोकप्रियता के अंतिम पायदान पर थे, अपने बिल्कुल निचले स्तर पर थे अपनी मृत्यु के एक मिनट पहले तक।
हम्म।
Godse की तीन गोलियों ने, देखिए बहुत Godse की तीन गोलियों को समझने की जरूरत है। कई, चाहे वो गांधी के समर्थक हो और कुछ जो Godse के समर्थक भी हैं, वो चीज़ों को पढ़ते नहीं हैं। ना गांधी के समर्थक पढ़ते हैं और जो Godse के तथाकथित समर्थक हैं वो भी नहीं पढ़ते हैं। Godse की तीन गोलियों ने, पहली गोली से तो गांधी की मृत्यु होती है, दूसरी गोली उसने चितपावन ब्राह्मणों पर मार दी, क्योंकि उस गोली की वजह से चितपावन ब्राह्मणों का नरसंहार और ब्राह्मणों का नरसंहार हुआ, और तीसरी गोली उसने हिंदुत्व को मार दी।
हम्म।
उस वक्त का जो माहौल था उससे गांधी के खिलाफ जो माहौल बन रहा था और कांग्रेस के खिलाफ माहौल बन रहा था और एक हिंदुत्व का उभार शुरू हो गया था। लेकिन गांधी की हत्या के बाद स्थितियां एकदम बदल गई, क्योंकि एक भारतीय एक सनातनी समाज की एक हम लोगों की एक मानसिकता होती है, वो पूरा फीलिंग्स जो थी और जो एक माहौल तैयार हुआ था और जो सब हो रहा था वो तत्काल वो सब बंद हो गया।
हम्म। हम्म।
और नेहरू सरकार ने, जो उस वक्त की नेहरू सरकार थी, और खासकर उसमें नेहरू को ही मैं जिम्मेदार मानता हूँ, उन्होंने गांधी की हत्या का इस्तेमाल हिंदुत्व को कुचलने के लिए किया गया। तो जो एक जुमला चलता है कि जो कहते हैं ना, आज के नेता भी कहते हैं कि चिताओं पर रोटी सेकने की राजनीति, तो भारत, आज़ाद भारत के इतिहास में अगर किसी व्यक्ति की चिता पर राजनीति की रोटी पहली कोई सेकी गई है तो वो चिता मोहनदास करमचंद गांधी की थी और चिता पर रोटी सेकने वाला जो व्यक्ति था वो पंडित जवाहरलाल नेहरू था।
हम्म।
गांधी की हत्या का राजनीतिक लाभ उठाकर हिंदुत्व की विचारधारा को कुचला गया, संघ पर प्रतिबंध लगाए गए, हिंदूवादी नेता जो कांग्रेस के थे उनको बैकफुट पर धकेला गया, खुद सरदार पटेल जो खुद हिंदूवादी विचारों के विचारकों के समर्थक थे उन पर दबाव बनाया गया, उनके इस्तीफे की मांग की गई। तो इस तरह से पूरा जो हिंदुत्व की विचारधारा है वो 30-40 साल पीछे चले गई। और जब और मुस्लिम तुष्टिकरण को उन्होंने आगे बढ़ाया।
इस पे मैं बात करना चाहूँगा थोड़ा और। मुस्लिम तुष्टिकरण जो उन्होंने शुरू किया, दोनों ने, नेहरू ने भी और गांधी ने भी, और सर, सरदार पटेल उसके अपोजिट में खड़े थे उस समय।
हम्म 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 हम्म
उसके बारे में ये बता, थोड़ा डिटेल में बताइए कि किस तरीके से जो शरणार्थी तो नहीं, मतलब जो मुस्लिम यहाँ पे थे वो जाना चाहते थे, क्योंकि
हम्म हम्म। नहीं, मुस्लिम मुस्लिम कभी जाना नहीं चाहते थे यहाँ।
मतलब जो जाने के लिए मजबूर हो गए थे, मान लीजिए कोई पंजाब के भी और हम,
वो सिर्फ पंजाब की हुई, जो हमने अभी आंकड़ों की बात की पचपन लाख, क्योंकि वहां पे हिंसा हुई थी। इसको स्वीकार करना होगा कि पंजाब में बहुत ही दोनों तरफ, चाहे वो आ, पाकिस्तान के हिस्से वाला पंजाब हो चाहे भारत के हिस्से का पंजाब हो, वहां पर दोनों तरफ अल्पसंख्यकों के खिलाफ हिंसा हुई थी।
हाँ, लेकिन मैं, मेरा सवाल ये है कि हम जैसे सुनते थे बचपन में, यही सुनते थे कि मेवात के मुसलमान जा रहे थे तो गांधी ने रोक लिया, यहाँ दरियागंज से जा रहे थे, तो अगर वो उसके बारे में थोड़ा बताइए कैसे क्या प्रोसेस था।
जी। हम्म। हाँ, उनको रोका गया, उनको रोका गया, उनको रोका गया, हाँ उनको रोका गया, बिल्कुल रोका गया उनको। वही वो इसी तरह से बता, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि गांधी की हत्या के बाद जो दिल्ली से काफी मुसलमान चले गए थे वो लौट लौट कर वापस आए, वापस आ गए वो, क्योंकि जब स्थिति शांति हो गई थी, कोई विरोध करने वाला नहीं बचा था।
हम्म। अच्छा। हाँ।
जो विरोध भी करता था मुस्लिम तुष्टिकरण की नीति का, उसको गांधी के हत्यारों का समर्थक कह दिया जाता था। तो आज तक स्थिति है।
हम्म।
अगर आप गांधी की विचारधारा का विरोध करते हैं, अगर मान लीजिए मैं कहता हूं कि गांधी की विचारधारा गलत थी, तो तत्काल उस पर godse के समर्थक होने का आरोप लगा दिया जाता है। मैं आपको आपको यहाँ पे एग्जाम्पल के साथ समझाना चाहता हूँ।
हम्म।
अगर एज ए जर्नलिस्ट मैं या कोई भी जर्नलिस्ट ये कहता है कि श्रीमती इंदिरा गांधी को स्वर्ण मंदिर के अंदर ऑपरेशन ब्लू स्टार नहीं करना चाहिए था, स्वर्ण मंदिर के अंदर सेना नहीं भेजना चाहिए भेजना चाहिए थी, अगर कोई ये विचार व्यक्त करता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि इंदिरा गांधी के हत्यारे सतवंत सिंह, बेअंत सिंह और केहर सिंह का समर्थन कर रहा है या खालिस्तान का समर्थन कर रहा है, वो इंदिरा गांधी के एक फैसले की आलोचना कर रहा है।
या खालिस्तान का कर रहा है या भिंडरावाले का कर रहा है। हम्म।
ठीक उसी प्रकार से कोई पत्रकार, जैसे मेरा भी ये मानना है कि राजीव गांधी को शांति सेना श्रीलंका में नहीं भेजना चाहिए थी, तो अगर मैं ये कहता हूं कि राजीव गांधी को, स्वर्गीय राजीव गांधी को शांति सेना श्रीलंका नहीं भेजना चाहिए थी, तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं प्रभाकरन का, लिट्टे का या थनु का या शिवरासन जो उनके हत्यारा था उसका समर्थन कर रहा हूं।
लिट्टे का।
लेकिन दुर्भाग्य है कि जैसे आप गांधी की मुस्लिम तुष्टिकरण की नीतियों की आलोचना करेंगे तो आपको godse का समर्थक करार दिया जाता है।
हम्म।
यह बहुत दुर्भाग्य की बात है। किसी व्यक्ति की नीतियों की आलोचना करने का यह मतलब नहीं है कि आप हिंसा या हत्या का समर्थन कर रहे हैं। तो इसलिए लोग खुलकर कहने में उस वक्त भी डर रहे थे और आज तक डरते हैं।
हम्म।
ये समस्या है। तो जो गांधी की जो नीतियां थी, जो मुस्लिम तुष्टिकरण की नीतियां थी, वो गांधी की हत्या के बाद रुकना चाहिए थी। जो मैं बार बार ये बात कह रहा हूँ, जिस पुस्तक के माध्यम से भी मैं लोगों को समझाना चाहता हूँ कि होना क्या चाहिए था। जब जैसी जैसे मैं आपको एग्जाम्पल फिर फिर वही इंदिरा गांधी और राजीव गांधी जी के एग्जाम्पल देता हूँ कि जब इंदिरा गांधी की हत्या हो गई और उनके बेटे ही प्रधानमंत्री बने, उसके बाद उन्होंने अपनी माँ की जो पंजाब को लेकर नीतियाँ थी उसमें बदलाव किया।
ठीक है, उसी तरह से जब राजीव गांधी की हत्या हो गई तो उसके बाद नरसिम्हा राव प्रधानमंत्री बने, तो उन्होंने श्रीलंका को लेकर जो भारत की नीति थी, तमिल समस्या को लेकर जो भारत की नीति थी, उसमें बदलाव किया। तो जब जब भी किसी देश के बड़े नेता की हत्या होती है तो उसकी हत्या की जो वजह होती है उससे नेतृत्व सबक लेता है जिससे आगे ऐसी घटना ना हो। तो जब गांधी की हत्या हुई तो उसकी एक वजह जो थी वो उनकी मुस्लिम तुष्टिकरण की नीति थी।
नीति।
तो सरकार को क्या चाहिए था? सरकार को अगर उग्र हिंदुत्व पर सरकार ने लगाम लगाई, हिंदू महासभा को प्रतिबंधित किया और आरएसएस के लोगों को परेशान किया, प्रताड़ित किया, आरएसएस के लोगों का तो कोई इसमें हाथ ही नहीं था।
आरएसएस को भी किया।
जानबूझकर टारगेटेड जो है आरएसएस के लोगों से, चूंकि आरएसएस भयंकर नफरत से भरे हुए थे नेहरू, तो उन्होंने गांधी हत्याकांड उनकी चिता पर रोटी सेक कर आरएसएस को फंसाया।
हम्म।
लेकिन मुस्लिम तुष्टिकरण की नीति पर भी लगाम लगाई जानी चाहिए थी। ये कपूर आयोग भी मानता कि मुस्लिम तुष्टिकरण की एक नीति जो थी गांधी की, उनकी हत्या की वजह बनी। तो सरकार को मुस्लिम तुष्टिकरण पर भी लगाम लगाना चाहिए था कि मुस्लिम तुष्टिकरण इतना हद से आगे नहीं बढ़, बढ़ जाना चाहिए कि कोई व्यक्ति आए और इतने बड़े नेता की हत्या कर दे।
हम्म।
तो सरकार ने ऐसा नहीं किया। गांधी की चिताओं पर रोटी सेकते हुए हिंदुत्व को कुचला और मुस्लिम तुष्टिकरण को और भी पहले से ज्यादा कर दिया, जिसका परिणाम हमने अस्सी के दशक के अंत में देखा।
डबल डाउन और बढ़ा।
और अगर ये उस वक्त मुस्लिम तुष्टिकरण की नीति पर लगाम लग जाती तो भारत का आज जो सामाजिक ताना बाना है, भारत का जो आज सांप्रदायिक सौहार्द जो है, वो आज से कई गुना बेहतर होता।
एक मैं आपने जो पुस्तक में लिखा है, नेहरू ने करवाई फायरिंग, 400 हिंदू मरे, इसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं कि किस तरीके से नेहरू अपने ही देश के लोगों पे बमबारी करने के लिए तैयार थे।
जी, बहुत कम लोग जानते हैं इसके बारे में। हम्म, तो इसका तो आ, असल में थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड समझना पड़ेगा। मुझे मालूम नहीं कि आपके इंटरव्यू में आपने कितना समय मुझे दिया है, फिर भी मैं आपको तो <laughs> देखिए क्या हुआ कि जब पहला दंगों की जो श्रृंखला की शुरुआत होती है वो थोड़ा जल्दी बताता हूँ मैं आपको कि उन्नीस सौ छियालीस सोलह अगस्त को ऑपरेशन सॉरी माफ़ कीजिएगा, direct action day Muslim League करती है, कलकत्ता में हिंदुओं का नरसंहार होता है।
समय ही समय है।
लेकिन वो सिर्फ तीन या चार दिन चलता है नरसंहार, क्योंकि हिंदू पलटवार कर देते हैं, गोपाल पाठा जैसे बाहुबली रहते हैं, वो पलटवार कर देते हैं और मुसलमानों का सफाया वो वहाँ पर मतलब बैलेंस कर देते हैं उन पूरे मामले को।
हम्म। हम्म।
तो ये मुस्लिम लीग को समझ में आ जाता है कि हम ऐसी जगह पर दंगा नहीं कर सकते जहाँ पे हिंदू बहुसंख्यक हों। तो वो जगह चुनते हैं नोआखली, जहाँ पे सिर्फ बीस परसेंट आबादी जो मुस्लिम हिंदुओं की थी, अस्सी परसेंट मुस्लिम थे। तो नोआखली में दंगा होता है और बुरी तरह से हिंदू महिलाओं के साथ जो है अमर्यादित व्यवहार होता है, हत्याएं होती हैं हिंदुओं की, नरसंहार होता है। तो इसका असर बिहार में दिखाई देता है। तो उस वक्त का जो माहौल था, तो बिहार के मुसलमान भी कुछ पर्चे वगैरह बांट रहे थे। तो जब नोआखली में भी दंगे हो गए और कलकत्ता में तो, तो ये ऐलान किया, कांग्रेस का वो ऐलान था कि हम इस बार दिवाली नहीं मनाएंगे बिहार में।
लेकिन मुसलमानों ने उस दिन उस चीज़ को मतलब स्वीकार नहीं किया, पर्चे बांटे गए, तो इस तरह से एक माहौल बिगड़ा, तो वहाँ पे हिंदू मुस्लिम दंगे छिड़ गए। चूंकि वहाँ पे हिंदू तादाद में ज़्यादा थे बिहार में, इसलिए हिंदू भारी पड़ रहे थे। तो ये लोग नोआखली तो कभी उस वक्त नहीं गए रोकने के लिए दंगे, लेकिन नेहरू नेहरू के साथ जो मुस्लिम लीग के सदस्य थे मंत्रिमंडल में, वो बाकी नेता, सारे नेता जो है बिहार पहुंच गए और दंगे रोकने की कोशिश करने लगे। तो नेहरू ने वहां पर एक भाषण में कहा <coughs> कि अगर दंगाई नहीं रुके तो मैं हवाई जहाज से फायरिंग करवाऊंगा। तो इससे बड़ा गांधी दुखी हुए, बोले कि मेरा चेला जो है वो हिंसा हिंसा की बात कर रहा है। तो फिर नेहरू ने इसको कर दी कोशिश की कि नहीं नहीं मैंने नहीं बोला, गलत रिपोर्टिंग हो गई। लेकिन जो सिलेक्टेड वर्क्स ऑफ नेहरू है, जो जवाहरलाल नेहरू की जो पूरे कथनों को जिसमें प्रकाशित किया गया भारत सरकार द्वारा इंदिरा गांधी के कार्यकाल में, उसमें साफ उल्लेख आता है कि नेहरू ने एक सभा के अंदर ये कहा था। तो ये तथ्य है, इसको कोई झुटला नहीं सकता है।
हम्म।
तो इसी बीच में नगर नौसा नाम की एक जगह है पटना के पास में, वहाँ पे किसान उग्र हो गए। वहाँ पे कुछ मुस्लिम परिवार थे, वो उग्र हो गए। तो मद्रास रेजिमेंट वहाँ पर तैनात थी और नेहरू के आदेश पर, क्योंकि नेहरू ही सारी तैनाती कर रहे थे और सारी चीज़ें देख रहे थे, वो वहाँ पर गोलीबारी की गई जिसमें 400 हिंदू किसान मारे गए। तो इसको फिर नेहरू को जब ये बात फैल गई तो उसी दो दिन बाद जब एक पटना के अंदर सभागार में नेहरू की बैठक होने, जलसा होने वाला था, तो भीड़ ने, जो उग्र युवकों की भीड़ थी पटना के, उन्होंने नगर नौसा फायरिंग जिसमें 400 हिंदू मरे थे, उसको लेकर नेहरू को घेर लिया और नेहरू की टोपी गिरा दी।
हम्म।
ये जयप्रकाश नारायण ने भी लिखा है इसको। तो जयप्रकाश नारायण का बड़ा सम्मान था उस इलाके में, चूंकि वो बिहार से थे और युवा भी थे। तो जयप्रकाश नारायण ने जैसे तैसे नेहरू को वहां पर बचाया और बचाकर वो बाहर निकाला।
हम्म।
और ये राष्ट्रकवि दिनकर ने अपनी पुस्तक में इस बात का जिक्र किया है कि नेहरू के कहने पर ही ये फायरिंग की गई थी। और इसका जिक्र जो है वो मैं पढ़ के सुना देता हूँ कि वो अपनी पुस्तक उन्होंने लिखी है लोकदेव नेहरू, और बड़े करीबी थे रामधारी सिंह दिनकर।
हम्म।
नेहरू ने ही उनको राज्यसभा पहुंचाया था और दिनकर का तो ये भी दावा है कि वो उनके मंत्रिमंडल में भी दिनकर को नेहरू रखना चाहते थे। तो वो अपनी किताब लोकदेव नेहरू में लिखते हैं कि 1946 में जब बिहार में सांप्रदायिक दंगे शुरू हुए तो पंडित नेहरू पटना आए। वो ज़्यादातर अपनी देख रेख में, अब ध्यान से सुनिए, रामधारी सिंह दिनकर, राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर नेहरू के बारे में लिख रहे हैं कि वह ज़्यादातर अपनी ही देख रेख में फौजियों से काम ले रहे थे। एक दिन नगर नौसा नाम के गांव में फौजियों ने सैकड़ों हिंदुओं को गोली मारकर मौत के घाट उतार दिया। इस समाचार से पटना में बड़ी नाराजगी फैल गई और शाम को पंडित जी जब नौजवानों के बीच भाषण देने सीनेट हॉल पहुंचे तब लड़कों ने उनका कुर्ता फाड़ दिया और उनकी टोपी उड़ा दी। तो रामधारी सिंह दिनकर की बात पर तो भरोसा करना पड़ेगा। तो रामधारी सिंह दिनकर खुद लिख रहे हैं कि फौजियों की अपनी देखरेख में फौजियों से काम लेते थे और फौजियों ने सैकड़ों हिंदुओं को मार दिया।
हम्म।
तो इस तरह के कई सबूत मिलते हैं कि नेहरू के उस पर फायरिंग की गई थी नेहरू के कहने पर और 400 हिंदू किसान मरे थे। और खुद नेहरू जो पद्मजा नायडू उनकी बहुत करीबी थी, उनके साथ जो पत्र व्यवहार करते हैं उसमें भी इस बात का उल्लेख करते हैं कि 400 मरे हैं, बैलेंस भी कम है जितनी तादाद में मुसलमान मारे जा रहे हैं। इसके भी पत्र मैंने लिखे हैं। मतलब तराजू पे हिंदू और मुस्लिम लाशों को जो है नेहरू तो, तौल रहे थे और तौल कर ये कह रहे थे कि 400 भी बैलेंस, 400 भी मर गए अगर ये मुसल हिंदू के साथ, तब भी ये बैलेंस कम है क्योंकि मुसलमान इससे ज़्यादा मारे मारे जा रहे हैं। तो इस तरह की मानसिकता नेहरू की थी। इसमें एक बहुत दिलचस्प किस्सा एक आता है। उस वक्त ये एक पुस्तक लिखी गई थी, इसका जिक्र भी मैंने किया है कि नेहरू से जब एक हिंदू युवक ने बिहार में सवाल पूछ लिया कि आप जो है मुसलमानों के लिए क्यों कुछ नहीं कहते, तो नेहरू उसको मारने के लिए दौड़े तो भागा और भागकर वो नदी में कूद गया, तो नेहरू भी उसके पीछे नदी में कूद गए।
हम्म। हम्म। हाँ।
ये 1948 में लिखी एक किताब के अंदर जिक्र आता है। वो चश्मदीद था जिसने पुस्तक लिखी और बोला बोला बड़ी शर्म का विषय था कि भारत, भारत की अंतरिम सरकार का प्रधानमंत्री जो है वो पानी में कूद गया एक आदमी का पीछा करते करते उसको मारने के लिए। तो इस तरह का व्यवहार नेहरू का था।
डिसेंट के बहुत सपोर्टर थे नेहरू, डेमोक्रेसी के बहुत अच्छे।
हाँ, मारते थे वो शर, शरणार्थियों को मारते थे वो। उल्लेख आता है एक जगह पर शरणार्थियों को मारा, उनने कॉलर पकड़ ली, गर्दन को शरणार्थी लूट का सामान लेकर जा रहे थे तो नेहरू ने उनको मारा और एक शरणार्थी की गर्दन पकड़ ली।
हाँ। हम्म।
तो शरणार्थी युवा उसने बोला कि धन्यवाद पंडित जी, इससे सौभाग्य की बात क्या होगी कि आप मेरा गला दबा के मुझे मार डालेंगे, आपके हाथों मर जाऊंगा।
हम्म।
तो पंडित नेहरू बड़े शर्मिंदा हो गए, तो बोले तुम सब चोर हो, तुम्हें हमने शरण दी और तुम चोरी करते हो। तो आप ठीक है, वो जो गलत कर रहे थे आप उसको रोक सकते हैं, लेकिन एक जनरलाइज कर देना, सारे शरणार्थियों को चोर कह देना, जो लोग अपनी कोठियां कोठियां छोड़कर आए थे, जिनके लाहौर में बड़ी बड़ी दुकानें होती थी, जो बड़े बड़े व्यवसायी थे, वो यहाँ पे टेंटों में रह रहे थे और नेहरू कह रहे थे कि तुम चोर हो। तो इस तरह का व्यवहार उन लोगों के साथ हो रहा था और यही पृष्ठभूमि गांधी हत्याकांड की तैयार हो रही थी।
हम्म। इसमें दो हत्याकांड के ऊपर जो कोशिश हुई, एक जिन्ना की और एक सरदार पटेल की, ये दो बातें इसमें मेरे को पहली बार पता चली कि इनके बारे में थोड़ा बताइए कि जिन्ना को मारने की और ये सरदार पटेल को पहले।
जी, ये हाँ। देखिए पहला, हाँ हाँ, ये देखिए सरदार, ये बहुत कम लोग जानते हैं कि आज़ाद भारत में अगर पहली कोई हत्या की कोशिश हुई है किसी नेता की तो वो सरदार पटेल की हुई थी।
हाँ।
और सरदार पटेल की हत्या की कोशिश की थी दिल्ली के मुसलमानों ने।
और क्यों की थी वो भी बताना पड़ेगा।
वो वो बताना यह है कि दिल्ली के मुसलमानों ने एक पूरी तरह से एक अपना एक पूरा आर्टलरी तैयार कर रखी थी और ये सब छापों के अंदर मिलती थी। और सरदार पटेल निष्पक्ष भाव से, उनकी गोलीबारी में हिंदू भी मारे जा रहे थे और मुसलमान भी मारे जा रहे थे, निष्पक्ष होके, धर्मनिरपेक्ष होकर वो अपना राजधर्म का पालन कर रहे थे।
हम्म।
दंगे,
मोहिंदर डीएसपी से थे जो वहाँ
हाँ, मतलब जो भी उस समय दिल्ली की पुलिस थी उनके थ्रू वो पूरे दंगे रोक रहे थे।
रंधावा, हाँ।
हाँ, रंधावा और के थ्रू कमिश्नर थे वो, डिप्टी कमिश्नर।
हम्म, कमिश्नर,
तो वो दंगे पूरी तरह से रोक रहे थे। तो ऐसे ही वो दंगा के रोकने के लिए जब वो पहुंचे तो डॉन अखबार का उस वक्त एक दिल्ली के अंदर ब्यूरो होता था। आज़ादी के बाद भी डॉन अखबार जो पाकिस्तान का मुस्लिम लीग का अखबार था, उसका एक ब्यूरो होता था। उस बिल्डिंग से सरदार पटेल पर दो गोलियां चलाई गई जो उनकी बिल्कुल पास से छूती हुई करीब करीब पास से निकली। और इस बात का वर्णन कोई Prakhar Shrivastava ने नहीं किया, इस बात का वर्णन वी शंकर ने किया। वी शंकर आईसीएस अधिकारी थे और सरदार पटेल के बेहद करीबी थे और सरदार पटेल के सेक्रेटरी रहे वो।
और उसी कार में से निकले थे उनके साथ।
कार से वो बाहर निकले, थाने में दो गोलियां चलाई गई।
हम्म।
तो सरदार, भारत के जो मुसलमान थे दिल्ली के, वो सरदार पटेल की जान के प्यासे थे। और गांधी की जो सरदार पटेल से जो गांधी की जो दूरियां बढ़ी थी, उसकी वजह दिल्ली के मुसलमान थे जो हर दूसरे दिन क्या रोज सुबह गांधी के पास बिरला भवन पहुंचकर झूठी शिकायतें जो हैं वो सरदार पटेल के खिलाफ करते थे। और ये बात मैं नहीं कह रहा, ये बात आचार्य कृपलानी ने लिखी है, ये बात प्यारेलाल नैयर जो गांधी के सेक्रेटरी थे उन्होंने लिखी है, ये बात वी शंकर ने लिखी है जो सरदार पटेल के सेक्रेटरी थे।
हम्म।
ये बात कई लोगों ने लिखी है कि दिल्ली के मुसलमानों का एक ही काम था कि वो मौलाना आज़ाद की, जिसका मास्टरमाइंड मौलाना आज़ाद थे, उनके कहने पर रोज़ गांधी के पास पहुंचते थे और शिकायतें करते थे और सरदार पटेल के खिलाफ उनके कान भरते थे।
हम्म।
और नतीजा ये हो गया उसका कि सरदार पटेल और गांधी के बीच में जो है दीवारें खिंच गई। तो ये सरदार पटेल का किस्सा है। अब आपने कहा जिन्ना की हत्या की बात, तो बहुत रोचक किस्सा है।
हम्म।
कई लोग ये बोलते हैं कि अगर जिन्ना Godse अगर इतना ही देशभक्त था, जो Godse के विरोधी है, वो यही बोलते हैं कि अगर इतना ही देशभक्त था तो जिन्ना को मारता, अंग्रेजों को मारता।
<laughs> यही बोलते हैं एग्जैक्टली। तो जिन्ना को क्यों नहीं मारा? हाँ।
तो फैक्ट यही है कि Godse और नारायण आप्टे का जो पहला प्लान था वो जिन्ना को मारने का ही प्लान था। ये इन्होंने जो जुलाई का जो महीना था, जुलाई के अंतिम जो हफ्ता था, उन्नीस सौ सैंतालीस जुलाई का जो अंतिम हफ्ता था, भारत की आज़ादी के बीस पच्चीस दिन पहले, इन लोगों ने, जिसका नेतृत्व Godse नहीं कर रहा था, नारायण आप्टे कर रहा था, जिसको बाद में Godse के साथ फांसी हुई गांधी हत्याकांड में।
उन्नीस सौ सैंतालीस, वो उस कैरेक्टर पे भी आएंगे <laughs> जिसने सबको फंसवाया।
हाँ आते हैं। हाँ, तो Godse और नारायण आप्टे बहुत अच्छे मित्र थे, दोनों हिंदू राष्ट्र अखबार निकालते थे। तो इन लोगों ने प्लान बनाया कि हम पहले जिन्ना को मारेंगे, जिन्ना को मारेंगे तो उनके पास पैसा नहीं था।
हम्म।
तो एक दीक्षित महाराज थे मुंबई के, एक बहुत बड़े एक सेक्ट जो हिंदुओं का होता है उसके वो धार्मिक गुरु थे। उनका बहुत पैसा, उस ज़माने में तीन लाख चढ़ावा उनको साल का मिलता था, बहुत पैसा था, गाड़ियाँ थी उनके पास और उनके लाखों की तादाद में उनके भक्त थे।
हम्म।
तो वो भी बड़े दुखी थे नोआखली के अंदर जो हिंदुओं पर अत्याचार हुआ था, तो वो भी चाहते थे कि जिन्ना को कुछ सबक सिखाना चाहिए, मुस्लिम लीग को सबक सिखाना चाहिए। तो नारायण आप्टे और Godse ने प्रपोजल दिया कि हमारे पास जिन्ना को मारने का प्लान है, हमें पैसों की जरूरत है। बोले प्लान क्या है आपका? बोले दिल्ली में बैठकें करते। तो उस समय जिन्ना पाकिस्तान तो बना नहीं था, पाकिस्तान तो चौदह अगस्त को बना, तो दिल्ली में ही मुस्लिम लीग का नेतृत्व होता था और वही जो नेतृत्व रहता था और वही वहीं पे औरंगजेब रोड में जिन्ना रहते थे दिल्ली में, और ये दिल्ली की ही जगहों पर बैठकें होती थी मुस्लिम लीग की।
हम्म।
तो इनका एक प्लान था कि मोटार से हमला कर कर ना केवल जिन्ना को बल्कि लियाकत अली खान को और मोहम्मद इस्माइल खान जो दूसरे बड़े नेता थे मुस्लिम लीग के, इन सबको मार देंगे। ये प्लान था Godse और आप्टे का। तो पाँच हज़ार रुपये भी दीक्षित महाराज से इन्होंने ले लिए कि हम मोटार खरीद के लेके आएंगे। मोटार इनको खरीदनी थी गोवा से। गोवा में उस वक्त पुर्तगाल का शासन था, तो वहाँ पर हथियारों की बिक्री होती थी, पुर्तगाली सेना के हथियार जो है बाहर बिक जाते थे।
हम्म।
तो इन्होंने बहुत कोशिश की कि पुर्तगाली सेना से या पुर्तगाल की सेना के जो हथियार बेचते हैं अवैध हथियार, दो मोर्टार इनको मिल जाएं और इन दो मोर्टार से ये सीधे हमला कर देंगे मुस्लिम की मुस्लिम लीग की बैठक में और जिन्ना और उसका नेतृत्व का सफाया कर देंगे। लेकिन वो मोर्टार इनको मिल नहीं पाए। और जब तक ये ये मोटार इनको मिल पाते या सफल हो पाते, तब तक जिन्ना जो है ग्यारह अगस्त को लियाकत अली खान और बाकी नेतृत्व के साथ कराची चले गए। तो ये इनका पहला प्लान जो था, ये पहला प्लान इनका गांधी को मारने का नहीं था।
हम्म।
इनका पहला प्लान जो था वो जिन्ना और उसके साथियों को मारने का प्लान था। उसके बाद भी यहाँ पर नहीं रुके।
हम्म।
इसके बाद जो डोमिनिक लापेयर अपनी बुक में लिखते हैं फ्रीडम एट मिडनाइट में, कि इनको एक खबर मिली कि जिन्ना ने जब पाकिस्तान बन गया और जिन्ना को इस समय तबीयत बिगड़ना शुरू हो गई, तो वो टीबी के मरीज थे जिन्ना। तो जिन्ना अपने स्वास्थ्य लाभ के लिए स्वीडन स्विट्जरलैंड जाना चाहते थे। स्विट्जरलैंड में बड़ा अच्छा इलाज टीबी का उस दौर में होता था।
हम्म।
कमला जो कमला अपनी कमला नेहरू थी, उनका भी इलाज वहीं पे हुआ था। तो जिन्ना उस इलाज के लिए जाना चाहते तो उनको एक खबर लगी Godse और आपटे को, ना, nathuram godse और नारायण आप्टे को, कि जिन्ना स्विट्जरलैंड जाने वाला है। तो इन्होंने स्विट्जरलैंड जाके जिन्ना को मारने का प्लान बना लिया था, लेकिन वो प्लान इनका सफल नहीं हो पाया क्योंकि जिन्ना स्विट्जरलैंड गए नहीं।
हम्म।
वो पाकिस्तान जो कश्मीर पे जो पाकिस्तान ने हमला कर दिया था और इतनी अव्यवस्था फैली हुई थी कि उनको स्विट्जरलैंड जाने का मौका नहीं मिल पाया, और तो नहीं तो Godse और आपटे वहाँ भी जाकर मार मारने की कोशिश करते। वो सफल होते नहीं होते, क्योंकि इनके प्लान बहुत फुल प्रूफ होते नहीं थे। ये कोई बहुत जिसको कहते हैं ना क्रिमिनल्स जो होते हैं, जो एकदम अच्छा प्लान बनाते हैं, किसी प्लान को वो करते हैं, इन लोगों के अंदर वो क्षमता थी नहीं।
हम्म।
तो इनके प्लान सफल होते या नहीं होते ये मैं नहीं कहता, लेकिन इनके अरमान ज़रूर थे कि हम जिन्ना को मारेंगे, और ये छोटे मोटे प्लान बनाते रहते थे, पैसे वैसे लेते रहते थे। तो इस तरह का इनका उल्लेख और गवाहियों में आता है। ये जो दीक्षित महाराज से पाँच हज़ार रुपये लिए थे और ये मोटार से मारने का प्लान था, खुद दीक्षित महाराज ने जो है वो लाल किले की अदालत में जब Godse के पकड़ाने के बाद जब उनसे पूछताछ हुई तो उन्होंने अपनी गवाही के अंदर अदालत में शपथ के साथ ये बयान दिया था कि पाँच हज़ार रुपये ले गए थे मुझसे जिन्ना को मारने के लिए।
हम्म।
जी।
अच्छा। अच्छा, अब आते हैं कि ये जो Godse की गैंग है पूरी, वो उसमें कौन कौन, दो तो मेन कैरेक्टर थे, एक तो नारायण आप्टे और nathuram godse.
हम्म हम्म हम्म। तो देखिए इस पे सबसे भी समझने की ज़रूरत है, जो पुस्तक पढ़ेंगे तो उनको ये मालूम पड़ेगा कि बुनियादी तौर पर जो गांधी को जो मारने का प्लान था, उस जो इन्होंने गिरोह बनाया था, गैंग बनाया था या ग्रुप बनाया था, उसका लीडर nathuram godse नहीं था, उसका लीडर नारायण आप्टे था, पहला लीडर।
नहीं था, हाँ, नारायण आप्टे था।
तो इन लोगों ने जब तय कर लिया, इन लोगों ने पहला जो गांधी को मारने का जो तय करते हैं, कि ये तय करते हैं जब गांधी तेरह जनवरी को अनशन पर बैठ जाते हैं, और वो माना जाता है कि पचपन करोड़ रुपए के लिए अनशन है, साफ वो हिडन एजेंडा गांधी का गुप्त एजेंडा यही था कि पचपन करोड़ रुपए पाकिस्तान को दिए जाए, इसके लिए वो अनशन कर रहे थे। तो उसी दिन ये तय करते हैं, जब इनके पास वो खबर पहुंचती है टेलीप्रिंटर के माध्यम से, तब ये लोग तय करते हैं कि अब हम गांधी को मारेंगे। तो गांधी को मारने के लिए लोग जमा करते हैं। वो लोग कैसे, आप जरा समझिए। एक तो हो गया लीडर हो गया नारायण आप्टे, वो Godse के जमाने के दिनों का दोस्त था।
दूसरा nathuram godse हो गया, ये दो तो थे ही मास्टरमाइंड असली।
हम्म।
इसके बाद nathuram godse अपने छोटे भाई गोपाल godse को जोड़ता है। क्यों जोड़ता है? क्योंकि गोपाल godse वर्ल्ड वॉर के दौरान इराक में तैनात था, अंग्रेज़ों की सेना के साथ वो युद्ध लड़ रहा था, सेकंड वर्ल्ड वॉर। तो वहाँ से वो एक पिस्टल लेकर आया था, तो पिस्टल के लालच में अपने छोटे भाई को godse शामिल कर लेता है इस ग्रुप में।
अच्छा।
इसके अलावा इनके एक पुराना मित्र था विष्णु करकरे, वो अहमदनगर का एक बहुत बड़ा व्यवसायी था, होटल व्यवसायी था, और उसके होटल थे वहाँ पर, होटल्स थे, और साथ में वहाँ का वो पार्षद भी था, उसका बड़ा जलवा था, हिंदू महासभा का नेता था।
हम्म।
तो वो नोआखली के अंदर सारी स्थितियाँ देख कर आया था, उसने वहाँ पर हिंदुओं के लिए कैंप लगाए थे। तो वो बहुत गांधी से नफरत करने लगा था, तो वो इनके साथ मिल गया। तो अब चार हो गए, nathuram godse, नारायण आप्टे, गोपाल godse, विष्णु करकरे।
विष्णु का।
अब इनको ऐसे भी लोगों की ज़रूरत थी जो हथियार चला सके, तो क्योंकि ये क्रिमिनल्स तो थे नहीं, ये तो पत, कोई पत्रकार था, कोई टीचर था, कोई व्यवसायी था, कोई ये था। और गोपाल godse भी ब्रिटिश आर्मी में था, लेकिन वो क्लेरिकल जॉब में था, डिपो के अंदर नौकरी करता था, आर्म्स डिपो के अंदर, उस तरह से एक्सपर्ट नहीं था वो।
हम्म। मतलब चलाने नहीं आती थी। थोड़ा बहुत। हम्म।
तो इन्होंने एक दिगंबर बड़गे को पकड़ा, ये इनके जीवन की सबसे बड़ी भूल थी।
हम्म।
दिगंबर बड़गे आदतन अपराधी था और बहुत लालची किस्म का व्यक्ति का था, व्यक्ति था, और वो हथियारों का धंधा करता था, अवैध हथियारों का, और उसके क्लाइंट लिस्ट में कोई हिंदू मुसलमान नहीं था, सब सबको हथियार बेचता था, उसकी कोई विचारधारा नहीं थी। तो उन्होंने दिगंबर बड़गे को शामिल कर लिया। बड़गे का एक नौकर था शंकर किस्तैया, उसका विचार का कोई लेना देना नहीं था, वो ना मराठी जानता था, ना हिंदी जानता था, ना उर्दू जा, उर्दू जानता था, ना अंग्रेजी जानता था, वो उसे तेलुगु जानता था।
हम्म।
उसको तो मालूम नहीं था कि गांधी कौन है, क्या हो रहा है, वो अनपढ़ गाँव का बच्चा था वो।
हाँ।
उसको भी वो अपने चूंकि बंधुआ मजदूर था तो वो शंकर दिगंबर बड़गे उसके अपने साथ लेकर आ गया। फिर एक मेन कैरेक्टर आता है मदन लाल पाहवा। मदन लाल पाहवा एक बहुत ज़बरदस्त कैरेक्टर है इस पूरी कहानी में।
हम्म। शरणार्थी।
वो शरणार्थी था, उसके पूरे परिवार को जो है वो बचपन में उसकी माँ मर गई थी, तो उसके बाप ने दूसरी शादी कर ली थी, तो उसकी कभी उसको माँ का प्यार नहीं मिला बचपन में।
हम्म।
तो उसकी एक चाची थी राम प्यारी, वो उसने राम प्यारी ने उसको माँ का प्यार दिया और वो उसकी चाची ने उसको माँ का प्यार देकर उसको बड़ा किया। तो जब वो पहले आ गया था, जब भारत का बंटवारा हुआ, मदन हाँ वो फिरोजपुर आ गया, लेकिन उसकी चाची की जब आ रही थी भारत तो उसकी हत्या कर दी गई उसकी चाची की।
फिरोजपुर में आया था वो।
तो वो दूसरी बार जीवन में अनाथ हुआ। पहली बार तो तब अनाथ हुआ जब वो दो महीने का था, और दूसरी बार वो अनाथ अनाथ तब हुआ जब वो बीस साल का था। तो उसके मन में गांधी के प्रति नफरत का भाव उत्पन्न हो गया।
और जब वो भारत आया तब उसने देखा कि फिरोजपुर में कैसे दंगे हो रहे हैं।
और फिरोजपुर में क्या हो रहा है, तो वो वहां से उसके उसके दिमाग में एक नफरत गांधी के प्रति और कांग्रेस के प्रति और मुसलमानों के प्रति पैदा होना शुरू होती गई। और इसी कड़ी में जब बिजनेस करने के लिए वो नौकरी की तलाश या धंधे पाने की तलाश में मुंबई पहुंचा, मुंबई से वो अहमदनगर पहुंच गया और अहमदनगर में विष्णु करकरे को मिल गया।
हम्म।
तो विष्णु करकरे बहुत चालाक और समझदार आदमी था, वो तत्काल पहचान गया कि ये काम का आदमी है, तो उसने उसको शामिल कर लिया। तो इस तरह से godse की ब्रिगेड तैयार हो गई या गिरोह तैयार हो गया, गैंग कंपनी आप जो भी कह सकते हैं।
हम्म।
तो अब नाम आते हैं उसमें nathuram godse, नारायण आप्टे, मदन लाल पाहवा, गोपाल godse, शंकर किश्तैया, उसका मालिक दिगंबर बड़गे और विष्णु करकरे। तो ये सात लोगों का गैंग तैयार हो जाता है और ये गांधी को मारने के लिए तेरह, चौदह, पंद्रह जनवरी को निकलते हैं। न गांधी की हत्या की तारीख तय करी थी बीस जनवरी।
हम्म।
तो बीस जनवरी का इनका प्लान ये था कि पहले पाहवा बम फोड़ेगा, जैसे ही पाहवा बम फोड़ेगा हम प्रार्थना सभा में तो बिरला भवन में भगदड़ मचेगी। इस भगदड़ का बहाना बनाकर दो लोग सामने खड़े रहेंगे, दिगंबर बड़गे और शंकर किस्तैया, ये बम बम हैंड ग्रेनेड फेंकेंगे और दिगंबर बड़गे के हाथ में एक रिवॉल्वर भी होगा और वो रिवॉल्वर से गांधी को मार देगा। सूरावर्दी भी उस समय अगर मौजूद हुआ तो उसको भी मार देंगे। ये इनका बुनियादी प्लान था। लेकिन हुआ यह कि इन्होंने जिस दिगंबर बड़गे पे भरोसा कर रखा था उसको यह समझ में आया कि गोली अगर मैं मारूंगा तो मैं फंस जाऊंगा। तो पाहवा ने तो बम फोड़ दिया, लेकिन दिगंबर बड़गे और शंकर किस्तैया भाग लिए वहां से। तो ये जब दोनों भागे तो गोपाल godse, nathuram godse और नारायण आप्टे भी भाग गए वहां से। तो और मदन लाल पाहवा स्पॉट भी पकड़ा गया। तो दिगंबर बड़गे और इनके संबंध वहीं से खराब हो गए।
हम्म।
तो दिगंबर बड़गे अगर उस दिन ये हत्या अगर का, करने में कामयाब हो जाते तो गांधी का हत्यारा nathuram godse नहीं होता। गांधी के हत्यारे के नाम इतिहास में दिगंबर बड़गे होता, लेकिन दिगंबर बड़गे डर गया और भाग गया और वो इनको आपस में एक दूसरे पर भरोसा भी नहीं था।
हम्म।
तो इनका प्लान वो फेल हो गया। तब तक नारायण आप्टे लीड कर रहा था। तो मैंने इस पुस्तक में लिखा है, क्योंकि नारायण आप्टे ने बाद में, हाँ, तो नारायण आप्टे ने बाद में करकरे को बताया कि नारायण आप्टे को तो फांसी हो गई तो उसके अकाउंट्स मिलते नहीं, लेकिन जो उसने करकरे को बताया कि जब ये 20 जनवरी का हमला नाकाम हो गया, मदन लाल पाहवा पकड़ा गया, तो सब लोग भागे।
अलग ही कैरेक्टर था वो। <laughs> हाँ।
तो पहले तो बिरला भवन से भागे, फिर होटल वोटल के रूम खाली की और ये कानपुर जाने वाली ट्रेन के अंदर नारायण आप्टे और nathuram godse सवार हो गए। और फर्स्ट क्लास में सफर करते थे, फ्लाइट से और फर्स्ट क्लास में लोग।
हम्म।
तो रात में ये लोग बड़े, उसका पूरा वर्णन है जो उसने नारायण आप्टे ने बाद में विष्णु करकरे को, वो वो नहीं, ये दूसरी ट्रेन वाली कहानी है।
काफी इंटरेस्टिंग कहानी है वो ट्रेन वाली। अच्छा, ये दूसरी है।
तो ये ट्रेन में दोनों बैठे हुए थे और तब nathuram godse ने बड़े दुखी थे दोनों कि हम हत्या करने में कामयाब नहीं हो पाए, बड़े शर्मिंदा थे और हम क्या मुंह दिखाएंगे और हमारी टीम, क्योंकि तब तक दिगंबर बड़गे भी इनसे अलग हो गया था।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो मैं बता रहा हूँ godse कहाँ से लीडर बनता है इस ग्रुप का। तो सुबह छः बजे जब 20 जनवरी की रात गुजर गई और सुबह godse की नींद हल्की सी खुली, वो पूरी रात सोया नहीं था ट्रेन में।
हम्म।
तो नारायण आप्टे भी हल्की नींद में था। उसने नारायण आप्टे से nathuram godse ने कहा, उसको वो अन्ना कहता था, बोला अन्ना सो रहे हो कि जगे हुए हो? बोला नहीं जगा हुआ हूँ। बोला मुझे लगता है कि ये गांधी को मारने का काम सारे लोग मिलके नहीं कर सकते, किसी एक ही व्यक्ति को गांधी को मारना होगा और मुझे लगता है ये काम मुझे अकेले करना होगा।
हम्म।
तो 21 जनवरी को ये तय होता है कि गांधी को nathuram godse मारेगा और अकेले मारेगा। और उसके बाद से फिर वो उसकी, फिर वो उस दिशा में वो अकेले, जो कहते हैं ना कि अकेले व्यक्ति जाके मारेगा, उस दिशा में वो कार्य शुरू करते हैं।
हम्म।
तो ये इसके पीछे godse के पूरे ग्रुप की जो कहानी हुई है।
हम्म। अब नारायण आप्टे के बारे में थोड़ा बताइए, क्योंकि 21 के बाद एक नई कहानी शुरू होती है।
देखिए नारायण आप्टे के अंदर के मन,
ये दोनों जाते हैं कई जगह पे और वहीं से इनकी पोल खुलनी शुरू होती है, जो बैक डेट में जाके तो इन्वेस्टिगेशन में पकड़े जाते हैं।
हाँ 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 हाँ, तो मैं नारायण आप्टे जो nathuram godse का सबसे जिगरी दोस्त था और दोनों को एक साथ फांसी की सजा मिली और फांसी हुई दोनों को एक साथ, एक साथ दोनों फांसी के फंदे पर चढ़े, लेकिन दोनों के चरित्र में बहुत असमानता थी।
हम्म।
मतलब दोनों के बीच में सिर्फ हिंदुत्व को लेकर एक साझा विचार था, अखंड भारत को लेकर एक साझा विचार था, इसके अलावा कोई भी बात दोनों में एक जैसे नहीं थी। मैं अगर नारायण आप्टे के चरित्र का वर्णन करूं तो उसके अंदर वो हर बुराई मौजूद थी जो किसी भी चरित्रहीन व्यक्ति के अंदर मौजूद होती है। वो नशे करता था, शराब का शौकीन था, सिगरेट पीता था, लड़कियों के अंदर उसकी बेहद दिलचस्पी थी, शादीशुदा था, एक बच्चे का बाप था, उसका बच्चा मानसिक रूप से विकलांग था और उसकी एक पत्नी थी, अच्छे परिवार से उसकी पत्नी आती थी। खुद आप्टे एक बहुत बड़े परिवार का था, लेकिन इसके बाद भी वो एक टीचर था वो अहमदनगर में, वहाँ पर उसने अपनी स्टूडेंट एक मनोरमा सालवी थी, एक क्रिश्चियन लड़की थी जो उम्र में करीब तेरह चौदह साल छोटी थी, उसको स्टूडेंट थी, उसके साथ उसका प्रेम, हाँ पैंतीस और अठारह, हाँ उतना ही था।
आधी उम्र थी, पैंतीस के वो थे, अठारह की वो।
तो मनोरमा सालवी के साथ उसने संबंध बना लिए थे, शारीरिक संबंध बना लिए थे, जिससे वो गर्भवती भी हो गई थी।
हम्म।
तो नारायण आप्टे के अंदर के चरित्र में हर वो खामी मौजूद थी जो चरित्रहीन व्यक्ति के अंदर मौजूद होती है, और वही जो लड़कियों के पीछे भागने की जो उसकी आदत थी, वही उसकी फांसी का फंदा उससे तैयार होता है।
और वही उसके हाँ।
उसके खिलाफ तीन जो गवाहियाँ थी, तीनों गवाहियाँ औरतों की, महिलाओं की गवाहियाँ थी, जिसकी वजह से फांसी का फंदा उसके लिए तैयार हुआ। नहीं तो Godse ने तो अपने बयान में यही कहा था कि मैं अकेले आया था, मैंने अकेले मार दिया।
वो कहानी थोड़ी बताइए।
थोड़ी थोड़ा लंबी हो, हाँ, तो वो कहानी ये है कि गोपाल नारायण आप्टे ने तीन चार गलतियां करी इस पूरे।
थोड़ा सा हाँ कोई नहीं।
जब हम तेरह जनवरी की बात करें कि हमने तय कर लिया कि हम गांधी को ये मारेंगे, तो जिस ट्रेन के अंदर ये जा रहे थे, तो उस ट्रेन के अंदर उस समय एक बिंबा नाम की हीरोइन होती थी मराठी और हिंदी फिल्मों की, बिंबा।
हम्म।
तो वो ट्रेन में आई, वो ये पुणे से मुंबई जा रहे थे, बॉम्बे जा रहे थे, तो उसी ट्रेन में बिंबा भी बैठी हुई थी। अब पुणे से मुंबई के बीच में तो फ्लाइट चलती नहीं है, तो हीरोइन भी उसी में, तो उस समय हीरो हीरोइन तो लोकल में, हाँ, और होरन हीरो हीरोइन उस समय लोकल में चलते थे।
हाँ। और ये चलते ही फर्स्ट क्लास में थे।
आप देखिए लता मंगेशकर गाने गाने के लिए लोकल में बैठ कर जाती थी और इस तरह से।
हाँ।
तो ये बिंबा इसको दिखाई दी नारायण आप्टे को, तो उसका बिंबा पे दिल आ गया हीरोइन पे। तो इससे इसने बातचीत करना शुरू कर दी, अपना पूरा परिचय बता दिया कि मैं ये हूँ। खुद nathuram godse से मिलवा दिया कि अग्रणी के संपादक, हिंदू राष्ट्र के संपादक हैं, मैं अग्रणी हिंदू राष्ट्र अखबार का जो है मैनेजर हूँ। तो उसको भी लगा दोनों काम के व्यक्ति हैं, पत्रकार हैं, तो मेरे मीडिया प्रमोशंस में काम आएंगे। वो जो आज भी चलता है कि नेक्सस मीडिया और बॉलीवुड का, वो उस समय भी था।
हाँ।
तो वो इनसे हो गई। बिंबा इनके साथ जब उतरी मुंबई स्टेशन पे, तो इनको हिंदू महासभा के दफ्तर जाना था। और बिंबा जो है वीर सावरकर के पड़ोस में रहती थी, मतलब उसी शिवाजी पार्क मुंबई का जो इलाका है।
हाँ।
तो बिंबा ने कहा मैं कहीं आपको छोड़ दूं, क्योंकि बिंबा का भाई जीप से उसे लेने आया था। इनको जाना था हिंदू महासभा के ऑफिस, जो थोड़ा सा दूर था, मतलब बहुत दूर नहीं है, शिवाजी पार्क से था वो, लेकिन ये उसके साथ बैठ गए। मतलब नारायण आप्टे, Godse की इच्छा नहीं थी, Godse पूरे समय बिंबा को अवॉइड कर रहा था, लेकिन नारायण आप्टे का दिल उस पर आ गया।
ये थोड़ा और टाइम। हाँ। हम्म।
वो बोला चलो कुछ और समय इसके साथ गुजारने को मिल जाएगा। तो उसके साथ वो जीप में बैठ गया और वो उसने बोला कहाँ उतरना, बोले इधर उतार दो, सावरकर घर के सामने, वीर सावरकर के घर के सामने उतर गए। तो एक सावरकर जी के खिलाफ भी एक गवाही तैयार हो गई बिंबा की, और जिसका पुलिस ने इस्तेमाल किया।
हम्म।
तो बिंबा एक बहुत बड़ी गवाह साबित हुई कि nathuram godse और दोनों साथ में थे, ये उस एक गवाह बन गई।
दोनों साथ में थे।
इनका पूरा प्लान ये था कि हम ये साबित कर देंगे कि Godse अकेले दिल्ली आया था और उसने गांधी को मारा। लेकिन कई मौकों पर ये गवाह छोड़ते गए इस तरह के कि ये लोगों ने कर लिया कि हमने इन दोनों को साथ में देखा था। तो एक गवाही ये तैयार होगी बिंबा।
नारायण आप्टे के चरित्र होने होने चरित्रहीन होने का दूसरा नुकसान उसको मिला। एक एयर होस्टेस थी लोना ब्रेनब्रिज उसका नाम था, वो एंग्लो इंडियन एयर होस्टेस थी।
हाँ।
तो जब फ्लाइट से दूसरी बार गांधी को मारने के लिए आए छब्बीस सत्ताईस जनवरी के आसपास, तो इसका एयर होस्टेस पे दिल आ गया नारायण आप्टे का।
दिल्ली।
तो इसने एयर होस्टेस को इतना परेशान किया, कभी पानी मांगा, कभी चाय मांगी, कभी कॉफ़ी मांगी, तो उसकी नज़र में ये बैठ गए। तो दोनों आए थे, nathuram godse तो चुपचाप देखता रहा खिड़की की तरफ, उसने तो कुछ ध्यान नहीं दिया। लेकिन वो जो लोना ब्रेन ब्रेन ब्रिज जो एयर एयर होस्टेस थी, उसकी आंखों में दोनों बस गए कि ये दोनों साथ में आए। तो वो एक बहुत अहम गवाह कोर्ट में साबित हुई, जिसने कह दिया कि जब ये दिल्ली आए थे मारने के लिए तो ये नारायण आप्टे भी इसके साथ था।
हम्म।
और तीसरी गवाह मनोरमा साल्वी साबित हुई। मनोरमा मनोरमा साल्वी ने ही गवाही भी दी नारायण आप्टे के खिलाफ, बल्कि नारायण आप्टे कभी गिरफ्तार नहीं होता कि इन्होंने बहुत तगड़ा भागने का प्लान बना लिया था। जब तीस जनवरी को godse ने जैसे ही गोली चलाई तो godse को भीड़, godse ने सरेंडर कर दिया, तो भीड़ ने godse पे हमला कर दिया था। जो बिरला भवन में गांधी के जो कार्यकर्ता थे, तो godse के साथ मारपीट की थी। तो विष्णु करकरे भी वहाँ पे मौजूद था, नारायण आप्टे भी मौजूद था। तो विष्णु करकरे godse को बचाने के लिए जाने लग गया, तो नारायण आप्टे ने उसका हाथ पकड़ा और बोला भागो यहाँ से, और ये दोनों भाग गए।
हम्म।
तो ये पूरे तेरह दिन तक, मतलब तीस जनवरी को गांधी को गोली लगती, पंद्रह दिन तक, चौदह फरवरी तक पुलिस को चकमा देते रहे।
हम्म।
इनका प्लान था कि ये हैदराबाद भाग जाएंगे, उस समय हैदराबाद Bharat का हिस्सा नहीं बना था, या ये गोवा भाग जाएंगे।
हम्म।
लेकिन चौदह फरवरी, खैर उस वक्त वैलेंटाइन डे जैसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता था, लेकिन ये कोइंसिडेंस है कि चौदह फरवरी के दिन ही मनोरमा साल्वी ने, क्योंकि पुलिस को मालूम पड़ गया था कि मनोरमा साल्वी से इसका अफेयर चलता है, तो मनोरमा साल्वी को इन्होंने दबाव में बना लिया था पुलिस ने, और वो टूट गई थी, पहली पूछताछ में टूट गई।
हाँ।
उसने सारी कहानी नारायण आप्टे की बता दी। तो इनको मालूम था कि मनोरमा मनोरमा साल्वी से ज़रूर संपर्क करेगा। तो जैसे ही उसने फ़ोन लगाया मनोरमा साल्वी को, मतलब मनोरमा साल्वी एक, मैं बता दूं, डॉक्टर की लड़की थी और पुलिस लाइन में डॉक्टर था, तो उस, उस ज़माने में भी उसके घर में फ़ोन होता था।
हम्म।
तो मनोरमा साल्वी को जब इसने होटल से फ़ोन लगाया तो पुलिस ने वो फ़ोन ट्रेस कर लिया। उसने बोला कि तुम इस होटल में इतने बजे मुझसे मिलने आ जाओ, और मनोरमा साल्वी ने ये बात पुलिस को बता दी और चौदह फरवरी को नारायण आप्टे गिरफ्तार हो गया। तो तीन महिलाएं जो उसकी ज़िंदगी में आई जिन पे वो डोरे डालता था, एक तो उसकी गर्लफ्रेंड थी और बाकी जो दो औरतें थी, वही तीन औरतें उसकी जो है उसकी फांसी के फंदा उन तीन औरतों ने तैयार किया। और बड़ी एक दिलचस्प बात है, उसकी पत्नी का नाम था चंपाताई, चंपाताई आप्टे।
हम्म।
नारायण आप्टे ने जीवन भर उसको धोखा दिया, लेकिन जब आखिरी बार चंपाताई आप्टे उससे मिलने आई तो नारायण आप्टे ने उससे कहा कि, बोला मैं तुमसे सिर्फ मेरी एक ही इच्छा है आखिरी, क्योंकि वो जान गया था कि पत्नी पत्नी होती है, बाकी सब मिथ्या है इस दुनिया में।
हम्म।
तो वो उसने उससे कहा चंपाताई से कि तुमसे मेरी एक ही आखिरी इच्छा है कि कभी भी तुम विधवा की तरह मत रहना, सुहाग के सारे चिन्ह पहनना, सिंदूर लगाना, और मांग भरना, मतलब सिंदूर लगाना, कड़े पहनना, बिछिया पहनना, पाजेब पहनना, ये नारायण आप्टे ने अपनी पत्नी के सामने अपनी आखिरी इच्छा रखी और उसकी पत्नी चंपाताई आप्टे ने ताउम्र इस चर्चा को निभाया।
हम्म।
और मैं इसलिए कह रहा हूँ कि उन्नीस सौ अंठानवे के आसपास India Today ने एक स्टोरी की थी इन सारे गांधी के हत्यारों पर, तो उसको चंपाताई का उसने इंटरव्यू लिया था और तस्वीर भी उस India Today के अंक में छपी हुई है, जिसमें चंपाताई आप्टे ने, नारायण आप्टे की विधवा ने मंगलसूत्र भी पहन रखा है, मांग में सिंदूर भी भर रखे हैं और सारे सुहाग की निशानी पहन रखी है। तो उसने अपनी पूरे जीवन अपने पति की अंतिम इच्छा का सम्मान किया, लेकिन जब तक नारायण आप्टे जीता रहा तब तक वो उसको धोखा देता रहा।
हम्म। <clears throat> अध्याय 26।
आप तो एग्जाम दे रहे हैं मेरी।
<laughs> आप फुल नंबर ला रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं। इसमें सबसे अच्छा अध्याय मेरे को ये लगा, इसमें बच जाते बापू पर सुरक्षा में 75 चूक जो हुई।
जी। हम्म।
75 तो नहीं गिनवा सकते, लेकिन मैं चाहूंगा एक क्रमवश एक एक।
मैं तो मैं तो 200 चूक लिखना चाह रहा था इसमें, लेकिन मुझे लगता है और किताब मोटी हो जाएगी क्योंकि इतनी चूक है, इतनी चूक है, इतनी चूक है।
हाँ। हाँ।
मैं बहुत सिंपल एक भाषा में कहूँ ना कि बच्चे जब चोर पुलिस खेलते हैं, आपने भी बचपन में खेला होगा, मैंने भी खेला होगा और जो दर्शक हैं वो भी खेल चुके होंगे बचपन में चोर पुलिस।
हाँ। बिल्कुल।
तो जो बच्चे जब चोर पुलिस का खेल खेलते हैं ना, उसमें वो भी ऐसी बेवकूफ़ियाँ नहीं करते हैं जो गांधी एक हत्याकांड में गांधी की जान बचाने के लिए जो पुलिस ने जो गलतियाँ की थी ना, वो चोर पुलिस खेलते हुए बच्चे भी ऐसी गलतियाँ नहीं करते हैं जो पुलिस ने और सरकार और प्रशासन ने की है उसमें।
जो पहला हमला होने के बाद उन्होंने एक गैंग के एक मेंबर को पकड़ लिया, पहवा को।
देखिए, पहला हमला हुआ जो मैंने आपको, हाँ, जैसा मैंने बताया कि मदन लाल पाहवा स्पॉट पे पकड़ा गया। मदन लाल पाहवा को जब पकड़ा आया तो गांधी ने कहा इसको इसके साथ मारपीट मत करना, लेकिन गांधी की अहिंसा की नीतियों में भारत, भारत की पुलिस का ना कभी विश्वास था ना आज है।
हम्म।
पुलिस अपने तरीके से ही पूछताछ करती है। तो मदन लाल पाहवा को बुरी तरह से पुलिस ने मारा, तो पाहवा ने तोते की तरह सारे राज उगल दिया। उसने बता दिया कि जो इस पूरा मास्टरमाइंड है इसका, वो अखबार का संपादक है, अखबार का नाम है अग्रणी, जो अब हिंदू राष्ट्र नाम से छपता है, ये उसने बता दिया।
हम्म।
तो सीधे सीधे उसने nathuram godse की पहचान बता दी, नारायण आप्टे के बारे में बता दिया कि उस वो अखबार का मैनेजर है, विष्णु करकरे का नाम बता दिया कि मैं विष्णु करकरे के लिए काम करता हूँ, वो पार्षद है और होटल का मालिक है अहमदनगर में। तो तीन नाम तो उसने क्लियर बता दिए। बाकी उसने बड़गे के बारे में बता दिया कि एक दाढ़ी वाला व्यक्ति है और हथियारों का सौदागर है। तो बड़गे के तो पुलिस रिकॉर्ड में पहले से मौजूद था क्रिमिनल होने की वजह से, उसकी जानकारी सामने आ गई पुलिस के सामने।
हम्म।
20 जनवरी की शाम की बात कर रहा हूं मैं, गांधी की हत्या के 10 दिन पहले।
हम्म।
उसने बता दिया कि गोपाल godse नाम का आदमी है जो संपादक का छोटा भाई है, एक संपादक का छोटा भाई भी शामिल है, और शंकर किस्तैया जो नौकर है उसके बारे में बता दिया उसने।
तो साथ के साथ
सबके बारे में उसने हुलिये, हाइट, रंग और nathuram godse तो क्लियर कट इंफॉर्मेशन उसने दे दी कि ये अग्रणी अखबार का संपादक है और ये पुणे में रहता है। बहुत आसान है। दिल्ली पुलिस को गृह मंत्रालय से एक लिस्ट निकालनी थी जिसके अंदर सारे संपादकों का, आज भी जो गृह मंत्रालय है या आई एंड बी डिपार्टमेंट जो सूचना प्रसारण मंत्रालय होता है, दोनों की मंत्री सरदार पटेल थे, उनके पास लिस्ट होती है कि कौन क्षेत्रीय अखबार कौन है, उसका मालिक कौन है, उसका संपादक कौन है, बहुत आसानी से तब भी होती थी।
हम्म। हम्म।
और ये अंग्रेजों की बनाई प्रथा थी जिससे हर किसी के बारे में इंफॉर्मेशन रहे कि भाई कोई गलत तो नहीं छाप रहा है, कोई उल्टा सीधा तो नहीं छाप रहा है, सेंसर खबरें होती थी तब तक अंग्रेजों का कानून चल रहा था।
हम्म।
तो सब कुछ था। फिर उसके बाद पुलिस मरीना होटल लेकर वो गया। मरीना होटल में Godse और आपटे रुके थे, बड़ा अच्छा होटल था सीपी का, मैं खुद वो कमरा देख कर आया हूँ जिसमें, हाँ वो आप हेराम मूवी देखेंगे तो उसके अंदर भी वो मरीना होटल दिखाया है, आज भी है वो सीपी में, शायद अब उसका नाम बदल गया है।
अच्छा। हाँ।
तो कमरा नंबर चालीस ले गया। तो Godse ने गलती वहां पे कर दी थी कि सुबह सुबह अपने कपड़े ड्राई क्लीन के लिए दे दिए थे, धुलने के लिए। तो लेकिन शाम को अचानक भागना पड़ गया, तो कपड़े वो लेना भूल गया। तो काली चरण नाम का वेटर था जिसको उसने वो कपड़े दिए थे। तो जब उन्होंने छापा मारा पुलिस ने मदन लाल पाहवा के साथ मरीना होटल में, तो वेटर काली चरण था, उसने Godse के कपड़े दे दिए। तो वो सफ़ेद कपड़े उस ज़माने में जो पहनते थे वो अपने इनिशियल्स लिखते थे। तो Godse का जो कुर्ता था उसकी कॉलर के पीछे उसने एक ब्लैक इंक से लिख रखा था N dot V dot G dot, Nathuram Vinayak Godse.
हम्म। Vinayak Godse.
Police को ये दो कड़ियां जोड़नी थी और ऐसे कई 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 जो चीज़ें थी वो थी। मदन लाल पाहवा ने सिर्फ बीस जनवरी को पुलिस को नहीं बताया था। इसके पहले जब वो मुंबई से रवाना हुआ था तो वो प्रोफेसर जेसी जैन थे, जिनको बाद में पद्मश्री भी मिला, बहुत बड़े हिंदी के साहित्यकार बने वो बाद में, फिर उस समय भी बड़े प्रोफेसर थे।
हम्म।
तो वो मदन लाल पाहवा उनकी किताबें बेचता था सड़कों पर, तो उसको एक तरह से वो जैन साहब को जो है, प्रोफेसर जैन को जो है, वो अपना पिता तुल्य मानने लग गया था मदन लाल पाहवा। तो उसने तेरह तारीख जनवरी को, तेरह जनवरी को मदन लाल पाहवा ने सब कुछ बता दिया था डॉक्टर जैन को कि हमारा ये प्लान है, हम गांधी को मारने वाले और मेरे साथ करकरे सेठ है और ये अहमदनगर का है और एक अखबार का संपादक, सब कुछ बता दिया था। तो प्रोफेसर जैन ने इतना सीरियस नहीं लिया क्योंकि उस समय के ज़्यादातर शरणार्थी जो थे वो गांधी को मारने की बातें करते थे।
हम्म।
तो प्रोफेसर जैन को लगा कि ये भी ऐसी तरह से बात कर रहा है, लेकिन जब बीस जनवरी को हमला कर दिया और इक्कीस जनवरी को जब मदन लाल पाहवा का नाम फ्रंट पेज पर छपा कि एक हिंदू शरणार्थी मदन लाल पाहवा ने गांधी के उसमें बम फोड़ा है, तो जैन साहब घबरा गए।
हम्म।
जैन साहब को समझ में आ गया कि ये सही में गांधी को मारने आए थे लोग। तो जैन साहब भागे भागे जो है, उस समय सरदार पटेल मुंबई में थे, तो सरदार पटेल से उनने फ़ोन लगा तो सरदार पटेल के जो बेटे दहिया दहिया भाई पटेल थे, उन्होंने कहा कि सरदार पटेल तो निकल गए दिल्ली के लिए वापस।
हम्म।
तो इनको कुछ समझ में नहीं आया। तो खैर उस समय बॉम्बे प्रोविंस के मुख्यमंत्री होते तो उनके पास गए, तो उन्होंने कहा कि मेरे से मत मिलो आप, हमारे गृह मंत्री जो हैं बॉम्बे प्रोविंस के मोरारजी देसाई, जो बाद में जाके भारत के प्रधानमंत्री बने, उनसे मिल लो।
हम्म। हम्म।
तो इन्होंने इक्कीस जनवरी की शाम को मोरारजी देसाई जो बॉम्बे प्रोविंस के गृह मंत्री थे उनको सब कुछ बता दिया कि ये मदन लाल पाहवा मेरी किताबें बेचता था, इसने मुझे ये बताया था, इसका कोई आप इसको हल्के मत लीजिए, ये अकेला नहीं, इसके साथ पाँच छः लोग और हैं और बड़े पैमाने पर जो है गांधी को मारने की साजिश है। लेकिन मोरारजी देसाई ने इस पर बहुत संज्ञान नहीं लिया। उन्होंने एक डीसीपी को बुलाया, बोला यार ये ऐसी ऐसी इन्फॉर्मेशन आई है, ये लोग मुझे मौखिक, कोई रिटर्न में नहीं है सब चीज़ें, मौखिक जो है वो डीसीपी नागरवाला को बताया और उसके बाद डीसीपी नागरवाला ने इस केस का जो सत्यानाश किया, मतलब जो कांस्टेबल भी वो जो गलती नहीं करता वो डीसीपी नागरवाला और डीसीपी राणा दो लोग थे इस केस को जिनकी जांच इनके पास थी।
हम्म। हम्म।
मैं बहुत जिम्मेदारी के साथ कहता हूं कि एक अदने से कांस्टेबल को भी अगर ये सब सुराग दे दिए जाते मदन लाल पाहवा के, तो वो तीन दिन के अंदर Godse, आपटे और पूरा जो उसका गिरोह था उसको जेल के अंदर कर देता, थाने सल, सल, सलाखों के पीछे पहुंचा देता। लेकिन लोगों ने किया नहीं। और इसमें इतने चूक हैं, इतनी चूक हैं, इतनी चूक हैं कि मैं ये आपका वीडियो जाने कितने घंटे का हो जाएगा, इसलिए मैं ये जो जानना चाहते हैं उस पुस्तक को पढ़े, क्योंकि उन्हें मालूम होना चाहिए कि गांधी की हत्या के लिए असली जिम्मेदार कोई अगर है तो उस वक्त की पुलिस है, उस वक्त की सरकारें हैं, उस वक्त का सिस्टम है।
पूना पुलिस के भी। हम्म। हम्म।
अगर इस देश के एम्स बनाने का श्रेय अगर नेहरू को जाता है, अगर इस देश में कारखाने लगाने का श्रेय नेहरू को जाता है, धर्मनिरपेक्षता की स्थापना का श्रेय मजबूत करने का श्रेय अगर नेहरू को जाता है, इस संविधान और लोकतंत्र को मजबूत करने का श्रेय नेहरू का, हाँ, और अगर इस देश के एकीकरण का श्रेय अगर सरदार पटेल को जाता है, तो गांधी की हत्या का ठीकरा और गांधी की हत्या की जिम्मेदारी भी इन दो बड़े नेताओं पर जाती है कि गांधी को बचाने में नाकाम क्यों रहे।
और सिर्फ नेहरू ही नहीं, पटेल भी। हम्म।
पूरी तरह से सुरक्षा नहीं दी उन्होंने गांधी को, जबकि गांधी अगर कहते थे कि भाई मुझे सुरक्षा मत दो, तो गांधी की यही बात तुमने क्यों मानी? गांधी तो पचास बातें और भी कहते थे, लेकिन कोई बात गांधी की नहीं मानते थे नेहरू पटेल, सिर्फ एक यही बात मानी कि मुझे सुरक्षा मत दो।
हाँ।
तो कैसे चूक हुई और कौन कौन जिम्मेदार था, ये अध्याय ये नई युवा पीढ़ी जो हमारे देश की, उसको पढ़ना चाहिए, उसे मालूम पड़ेगा कि गांधी की हत्या हत्या के लिए उसे Godse की तीन गोलियां जिम्मेदार नहीं है, ये पूरा सिस्टम जिम्मेदार है जिसमें गांधी को Godse के हाथों मरने के लिए छोड़ दिया।
हम्म।
बहुत जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं मैं।
इसमें आपने एक बहुत अच्छा कोट लिखा है तुषार गांधी का।
हाँ।
उन्होंने कहा है, जब नाथूराम ने ट्रिगर दबाया तो न केवल उसने अपने लक्ष्य पूरा किया, बल्कि उसने गांधी से दूर जा चुके उनके राजनैतिक उत्तराधिकारियों पर भी बहुत बड़ा उपकार किया।
हाँ। हम्म। हम्म।
उनके लिए एक जीवित mahatma के बजाय एक शहीद mahatma के साथ रहना ज़्यादा आसान था।
जी।
अब ये लोग गांधी के नाम को आराम से फ़ायदा उठा सकते थे। अब उन्हें गांधी की दखलंदाजी और उनके अव्यवहारिक विचारों को भी सहन नहीं करना था।
सुझावों का बिल्कुल। देखिए, ये जो लेट्स किल गांधी में उन्होंने तुषार गांधी लिखा, और ये पुस्तक में से दो या तीन लोग ही ऐसे हैं जो आज की पीढ़ी के हैं और जिनका उल्लेख मैंने इस पुस्तक में किया।
हम्म।
तो तुषार गांधी का एक इंटरव्यू, मैं उस समय NDTV में नौकरी करता था दो हज़ार आठ में, तो मैंने शो बनाया था इसी विषय पर, तो उसमें हमने तुषार गांधी का इंटरव्यू किया था।
हम्म।
तो तब ये पुस्तक नहीं लिखी थी तब तक उन्होंने let's kill Gandhi, Tushar Gandhi ने, उसके पहले उन्होंने ये बात कही थी। उन्होंने कहा था कि नेहरू और पटेल के लिए, ये तुषार गांधी के शब्द दोहरा रहा हूँ मैं, मेरे शब्द नहीं है, कि नेहरू और पटेल के लिए ये कहीं ज़्यादा अच्छा था कि वो दो अक्टूबर और तीस जनवरी को राजघाट जाएं, पुष्प चढ़ाएं और काम हो जाए ना, बजाय इसके मतलब काम हो जाए, मतलब ये इतना करके हम दो तारीख को जाएं, गांधी जी को याद करें और आ जाएं, बजाय इसके रोज़ शाम को बिरला भवन जाकर गांधी की झड़कियाँ सुनना, क्योंकि गांधी के विचार बड़े अव्यवहारिक होते थे।
हम्म।
मतलब उस पर मैं नेहरू पटेल की बहुत गलती नहीं मानता हूँ। अब वो कहते थे सेना नहीं होना चाहिए देश में। अब बताइए नेहरू और पटेल इस बात पर कैसे राजी हो जाते हैं?
नेहरू तो थे।
नहीं, इतने भी नहीं थे कि मतलब सेना ना हो, हाँ मतलब लेकिन लेकिन हाँ वे कहते थे, लेकिन सेना को डिसमेंटल कर देते नेहरू में, ऐसा मैं नहीं समझता, क्योंकि युद्ध शुरू हो चुका था तब तक।
नहीं, वो तो कहते थे कि सेना नहीं होती, पुलिस से काम चल जाएगा, लेकिन बातों की हम्म। हम्म।
तो गांधी के तो बहुत अजीब विचार थे। वो माउंटबेटन से मिलने के बोले इतने बड़े वाइसराय हाउस जो अभी जिसको हम राष्ट्रपति भवन कहते हैं, इसकी जरूरत क्या है? बोले क्यों, क्यों इसका क्या करेंगे? बोले इसमें अस्पताल बना दूंगा मैं। तो माउंटबेटन बड़े घबरा गए, बोले यार इतने सुंदर महल को ये अस्पताल बना देंगे। तो गांधी तो वो तो कांग्रेस भी खत्म करना चाहते थे। उनका जो आखिरी वसीयत जो उन्होंने लिखी है उनतीस सौ तीस जनवरी की रात, जो गांधी ने आखिरी लिखित काम जो किया वो तो उन्होंने गांधी कांग्रेस को कांग्रेस को खत्म करने की सिफारिश करी, लोक सेवक संघ बनाने की उन्होंने सिफारिश कर दी थी कि अब कांग्रेस को डिसमेंटल कर देना चाहिए, इसका काम ही खत्म हो गया है।
हम्म। हम्म।
तो गांधी तो बहुत अव्यवहारिक सुझाव देते थे।
वो ये है ना कि वो अपनी आत्मा की सुनते थे और उनकी आत्मा क्या कहेगी किसी को कुछ नहीं पता है, उसका कोई लॉजिक, कोई लॉजिक नहीं था उसका।
तो ये हाँ हाँ ये तो उनकी अंतरात्मा की आवाज़ पर कुछ भी कर जाते थे। हाँ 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 ये बड़ी, लेकिन ये मैं सवाल उठाया है कि उन्होंने आज़ादी के पहले पंद्रह अनशन किए और ये सब अनशन उन्होंने अंतरात्मा की आवाज़, ईश्वरीय प्रेरणा के आधार पर की।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ,
लेकिन ये एक रिसर्च का विषय है और ये हमारे इतिहासकारों ने तो नहीं किया, लेकिन मुझे उम्मीद है कि जो निष्पक्षता से जो इतिहास लिखना चाहते हैं जो लोग, वो इस बात का अध्ययन जरूर करेंगे कि भारत के बंटवारे जैसे इतने बड़े महत्व के विषय पर गांधी को ये अंतरात्मा की आवाज़ ने अनशन करने के लिए क्यों नहीं बोला। ये सवाल शायद जवाब कुछ लोग ढूंढ पाए।
आपने अनशन की बात की, अनशन के बारे में एक बहुत इंटरेस्टिंग इसमें कहानी है।
जी।
जब तेरह जनवरी को एक अनशन शुरू होता है गांधी जी का, उसमें फिर सत्रह जनवरी अठारह जनवरी को शायद वो ख़त्म हो जाता है, अठारह जनवरी को ख़त्म होता है दोपहर को, <laughs> ठीक है।
हम्म हम्म।
तो उसमें गांधी से नेहरू मिलते हैं और नेहरू कहते हैं बापू मैं भी तीन दिन से अनशन कर रहा हूँ।
नहीं, वो
<laughs> तो सत्रह तो एक जर्नलिस्ट थी जो एक दिन पहले, हाँ वो कहानी बताइए, क्या मस्त कहानी है वो।
मैं बता देता हूँ, मैं बता क्या <laughs> वो मैं मतलब कुछ चीज़ें आपसे देखिए भगवान करवाता है।
हाँ।
ये कुछ ऐसे चीज़ें जो मुझे रोचक चीज़ें उस पुस्तक में मिली हैं वो मुझे अचानक मिल गई। मतलब मैं ये मुझे भी नहीं पता था, मैं बहुत सच्चाई के साथ कह रहा हूँ कि मुझे भी नहीं पता था, मैं कुछ और ढूंढ रहा था और अचानक वो मार्गरेट ब्रुक बाइट की किताब मेरे हाथ में लग गई और ये राज खुल गया।
ये किसी को नहीं पता है इनसे। हाँ। हम्म।
तो हुआ यूँ था कि गांधी अपना आखिरी अनशन कर रहे थे, तो जब <laughs> मतलब मुझे बड़ी हंसी आती है कि सोचिए गांधी के चेले उनके साथ किस तरह का झूठ और व्यवहार छल कपट करते थे।
<laughs>
मुझे तो सोच के बड़ा अजीब लगता है और हंसी भी आती है, इसलिए हंसी आ रही है।
हाँ। वो अन्ना वाले जो चेले हैं वो वैसे ही चेले थे।
हाँ बिल्कुल वैसे ही, बिल्कुल वैसे ही। तो गांधी जब अपना आखिरी अनशन कर रहे थे तो जब उनने अनशन ख़त्म कर दिया और संतरे का जूस उनको पिलाया गया और मौलाना आज़ाद ने संतरे का जूस पिलाया और गांधी ने अनशन ख़त्म कर दिया, तो नेहरू जी के कोई चेले चपाटे रहे होंगे, उन्होंने धीरे से नेहरू जी के नंबर बढ़ाने के लिए गांधी को बोला कि जवाहरलाल नेहरू भी जो है वो पिछले तीन दिन से अनशन कर रहे हैं और उन्होंने किसी को ये बात बताई नहीं है। तो गांधी बड़े द्रवित हो गए, मतलब नेहरू भी ने भी स्वीकार कर लिया कि मैं भी यहाँ तीन दिन से अनशन कर रहा था। तो गांधी बड़े दुखी हो गए कि यार देखो जवाहर ने मेरे लिए अनशन किया और किसी को बताया भी नहीं।
हाँ।
तो उन्होंने एक चिट्ठी लिखी, वहीं नेहरू तब तक चले गए तो उन्होंने एक चिट्ठी लिखी, प्रिय जवाहर अनशन तोड़ो और हिंद के जवाहर बनो, बापू के आशीष, ऐसे करके चिट्ठी पूरा लिखा और उन्होंने दिया।
हम्म।
प्यारेलाल नहीं हमने छापा है अपनी पुस्तक में और ये मिलता है इसका उल्लेख। तो हमने भी यही माना कि गांधी जब अनशन कर रहे थे तो नेहरू भी चुपचाप गुप्त रूप से अनशन कर रहे थे, तीन दिन से उन्होंने भी कुछ खाया पिया नहीं था। तो हमने भी ये माना, हमें यही बताया गया इतिहासकारों ने तो यही बताया। तो मार्गरेट ब्रुक वाइट, जिनका जिक्र मैंने अभी पहले किया है, जो गांधी के अंतिम दिनों को देख रही थी, पूरा कवर कर रही थी लाइफ मैगजीन की रिपोर्टर, उन्होंने पुस्तक 1948 में लिखी है। और उन्होंने किसी को, क्योंकि उनको ये सब कहानी नहीं मालूम थी कि किसने किसको क्या बताया, उनके साथ जो जो हो रहा था उन्होंने डायरी की शक्ल में लिखा है कि आज ये हुआ, आज ये हुआ, आज ये हुआ।
हम्म।
तो वो अनशन के एक दिन पहले का जिक्र करती है मार्गरेट ब्रुक, ब्रुक वाइट, और वो जो अनशन का जिक्र कर, जो जिक्र करती है तो मुझे बड़ी उसमें नेहरू की झूठ की पोल खुलती है। मार्गरेट ब्रुक वाइट बताती है कि हमें बिरला भवन थी, बिरला भवन में शरणार्थियों की भीड़ ने हंगामा मचाया, नेहरू ने रोका, फिर मुझे उसी शाम को नेहरू के साथ डिनर करने जाना था। तो मार्गरेट ब्रुक वाइट इसलिए लिख रही है कि मैं उस दिन बड़े ख़राब कपड़े पहनी हुई थी क्योंकि भीड़ आ गई थी, धूल उड़ने लगी थी वहाँ पर, तो मेरे कपड़े ख़राब हो गए थे, लेकिन नेहरू ने मुझे डिनर के लिए बुलाया था तो मैं वहाँ उनके साथ डिनर करने चले गई। तो जब मैं डिनर करने गई, मतलब गांधी जब अगले दिन अनशन तोड़ रहे हैं उसके एक रात पहले का डिनर है, तो मार्गरेट ब्रुक वाइट ने बहुत ही भोलेपन से लिखा कि फिर हमारे लिए वो डिनर आया, उबली हुई मैक्रोनी हम दोनों को सर्व की गई, तो मैक्रोनी नेहरू ने भी खाई, मैंने भी खाई, और मैक्रोनी खाने के बाद नेहरू उठे और उन्होंने कहा कि अब से मेरा अनशन शुरू होता है।
हम्म।
ये मार्गरेट ब्रुक वाइट लिखती हैं।
<laughs>
अब तो ये जो नेहरू का जो महान अनशन जो था गांधी के साथ गुप्त रूप से चल रहा था, ये रात में 9 बजे शुरू किया तो डिनर वो तब तक कर चुके थे, तो और ब्रेकफास्ट उन्होंने नहीं खाया होगा ऐसा मैं उम्मीद करता हूँ, अब तो मुझे इस पर भी शक है।
ये जो हमने हाँ। हम्म।
तो एक तो ब्रेकफास्ट उन्होंने अनशन में मिस कर दिया और 12 बजे गांधी जी ने अनशन तोड़ दिया था अपना, तो ऑब्वियसली उन्होंने 12 बजे के बाद लंच कर दिया होगा। तो इस त्याग भरे अनशन जो नेहरू का सो कॉल्ड था उसमें उन्होंने सिर्फ एक ब्रेकफास्ट मिस किया था अपना, जो हम कभी भी कर देते हैं।
हम्म।
तो इस तरह के गांधी के जो चेले थे, शिष्य थे, वो इस तरह से झूठ बोलते थे, इस तरह से उनको वो
एक टर्म, एक Bharat के जो नेता हैं जो अनशन करने के लिए मशहूर हैं, उनमें से जैसे कुछ नेता हैं, नाम नहीं लूंगा, लेकिन उनका ये है कि मॉर्निंग टू आफ्टरनून, अ, टाइप का उनका अनशन रहा है कई कई नेताओं का।
हम्म।
तो वो ये हमारे <laughs> जो नेहरू जी थे ये पहले, पहले ऐसे नेता थे।
हाँ, मैं उसमें हाँ, मतलब मतलब सोचिए, मेरे को इस पर दुख इसलिए होता है और मुझे गांधी पर दया आती है कि किस तरह के लोग उनके आसपास होते थे।
हम्म।
अब नेहरू कह रहे हैं कि मैं 3 दिन से गुप्त अनशन कर रहा हूँ, मैंने खाना नहीं खाया है।
हम्म।
मार्गरेट ब्रुक वाइट लिख रही है कि आप मेरे से एक साथ नेहरू के सामने एक दिन पहले तक डिनर कर रही थी, वो भली विदेशी महिला, लाइफ मैगजीन की रिपोर्टर थी, अमेरिकन थी वो, वो उसने हिटलर को बेनकाब किया उसके नाजी कैंपों के, वो दुनिया की आला तरीन वो रिपोर्टर मानी जाती थी।
हाँ। हम्म।
और 1948 में किताब लिखी, उसको ये सब कहानी नहीं मालूम थी, वो तो अपनी दिनचर्या लिख रही है कि शाम को नेहरू और मैंने मैक्रोनी खाई।
हम्म।
और ये जानकर बड़ा दुख दुख होता है कि गांधी इन पर भरोसा करते थे और ये किस तरह से उनका भरोसा तोड़ रहे थे। मतलब कितने छोटे स्तर का झूठ है कि मैं मैं भी आपके साथ गुप्त रूप से अनशन कर रहा था। ये अपने मतलब
इसीलिए तो इसीलिए नेहरू प्रधानमंत्री बने और न, पटेल नहीं बन पाए।
हाँ, ये यही यही वजह यही वजह नहीं, कोई पटेल कभी भी, पटेल के लिए खुद गांधी बोलते थे, बोला आप सरदार आपके मुंह से कोई बात निकली नहीं कि वो कांटा हो गई।
हम्म।
मतलब आप जबान के इतने खराब हैं कि आप अच्छी बातें भी बोलते तो कांटे की तरह चुभती है लोगों को। ये गांधी के विचार थे पटेल के बारे में और ये सब जानते, सरदार पटेल बहुत ही रूखा बोलते थे और बहुत सपाट और सीधा बोलते थे।
हम्म। हम्म।
लेकिन नेहरू का देखिए आप चरित्र यहाँ पर कि मैं आपके साथ तीन दिन से गुप्त रूप से अनशन कर रहा हूँ, रात में नहीं खा रहे थे।
हम्म।
तो ये, ये
और वो जो शरणार्थियों के बीच में कूद जाते थे वो भी शायद शो ऑफ होगा कि देखो बापू मैं भी बचाने के लिए।
हाँ मारते थे। नहीं वो हाँ हाँ मतलब वो नहीं, वो एक उनका गुस्सा भी था, वो शरणार्थियों से।
अब तो कुछ भी आप ट्रस्ट नहीं कर सकते हो जब इस तरीके।
मैं इसलिए उसको ट्रस्ट कर सकता हूँ कि गा, गांधी के प्रति उनका व्यवहार जो भी रहा या जो भी था मैं उसमें नहीं जा रहा, लेकिन शरणार्थियों के प्रति वो अंदर तक नफरत से भरे हुए थे नेहरू।
हम्म।
जो मैंने कहा ना कि उनने दुर्गादास से कह दिया था कि सात मील तो छोड़ो, सत्तर मील के इलाके में भी मैं दिल्ली के आसपास उनको बसने नहीं दूंगा शरणार्थियों को।
हम्म।
तो ये व्यवहार उनका नेहरू का था। इसलिए वो जो शरणार्थियों की भीड़ में घुस के उनको मारते थे या गालियाँ बकते थे या उनको अपशब्द कहते थे कि तुम सब चोर हो, तुमको हमने बता के यहाँ बसा कर कितनी बड़ी गलती कर ली है, तो ये इसके पीछे शरणार्थियों के प्रति जो उनके मन में नफरत थी वो थी, ये वजह थी।
हम्म। अब nathuram godse के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि उनका जो एवोल्यूशन है, पहले वो गांधीवादी थे, उनके साथ मतलब गांधीवादी कहना मुझे पता नहीं कितना ठीक है, लेकिन वो उनके सम उनका इंस्पायर्ड थे उनसे शुरुआत में।
जी। हम्म। नहीं, गांधीवादी तो नहीं, बहुत कम उम्र में नहीं, इसको मैं कह सकता हूँ कि जब वो छोटा था nathuram godse, तब उसकी एक जब समझ विकसित हुई, तेरह चौदह साल के बच्चे की जब विकसित होती है तो गांधी से प्रभावित था, गांधी के आंदोलन से प्रभावित था।
हम्म। प्रभावित, हाँ।
वो उस आंदोलन में भी शामिल होने की बात करता था। तो उसके पिता ने उसको समझाया कि देखो तुम कुछ सरकारी नौकरी कर लो। उसके पिता एक डाक खाने में सरकारी विभाग में छोटे से मुलाजिम थे।
हम्म।
तो उसके पिता ने इसको इन सब चीज़ों से दूर रखने की कोशिश की, तो वो उस तरह का नहीं हो पाया। लेकिन एक किस्सा मिलता है, जो ये बात गोपाल godse ने लिखी उसके छोटे भाई ने, इसलिए गोपाल godse के हवाले से बता रहा हूँ क्योंकि मैंने उसको जब मैं उसकी कहीं से भी पुष्टि नहीं कर सकता हूँ क्योंकि गोपाल godse का कथन है। तो गोपाल godse बताता है कि एक बार हमारे गांव के अंदर कुछ गांधीवादी कार्यकर्ता आए थे, उनके सत्याग्रही, तो बिना घर में किसी को बताए, बिना किसी अपने माता पिता से पूछे, जो godse की उम्र बहुत सोलह सत्रह साल रही होगी, वो उन सत्याग्रहियों को भोजन करवाने के लिए अपने घर पर लेकर आ गया था।
हम्म।
तो पिताजी उसके बहुत नाराज़ हुए, उसने भोजन करवा दिया। उस समय तो भगाया नहीं, उस समय की परंपरा थी, एक बड़ा अलग परिवार होते थे हर तरह के, कहीं किसी को भूखा नहीं जाने देते थे, आज का दौर नहीं था वो।
बिल्कुल। हम्म।
तो भोजन तो उन लोगों ने करवा दिया godse परिवार ने सत्याग्रहियों को, लेकिन बाद में उसके पिता ने उसको बहुत डांटा कि मैं सरकारी नौकरी में हूँ और तुम इस तरह से गांधी के सत्याग्रही मेरे घर पर लेकर आ गए अपने घर पे, कल को दिक्कत हो सकती है। तो लेकिन godse को इस बात पे खुशी थी, ऐसा गोपाल godse लिखता है कि मैंने सत्याग्रहियों को, गांधी के सत्याग्रहियों को भोजन करवा दिया, इस पर खुश था। ये तब तक सत्रह अठारह साल की उम्र थी। लेकिन godse के जीवन में परिवर्तन तब आता है जब उसके पिता का ट्रांसफर रत्नागिरी हो जाता है।
हम्म।
तो रत्नागिरी जो जगह थी वहाँ पर उस समय वीर सावरकर नज़रबंदी अंग्रेज़ सरकार की काट रहे थे। काला पानी से वो उनको जब जेल, फिर भारत की जेल में ला गया, फिर नज़रबंद कर दिया कि रत्नागिरी ज़िले से बाहर निकलने की पाबंदी थी। तो Godse ने वीर सावरकर का नाम बहुत सुन रखा था। गोड Godse भी चितपावन ब्राह्मण था, सावरकर भी चितपावन ब्राह्मण थे। तो Godse उनसे मिलने के लिए पहुंच गया। तो Godse से सावरकर भी प्रभावित हो गया इसकी प्रतिभा देखकर।
हम्म।
तो महज 20 साल की उम्र में Godse के साथ सावरकर जुड़ गया और उनके पीए का काम करने लग गया। सावरकर उसको पुस्तकें पढ़ने के लिए देने लग गए, सावरकर की चिट्ठियां वो ड्राफ्ट करने लग गया। सावरकर ने उसको बोला कि तुम अपनी अंग्रेजी सुधारो। Godse सिर्फ आठवीं पास था, तो सावरकर के कहने पर उसने अंग्रेजी सीखना शुरू कर दी, अंग्रेजी की पुस्तकें पढ़ना शुरू कर दी। तो उसके और सावरकर गांधी के विरोधी थे उस वक्त, तो विरोधी हो ही चुके थे वो।
हम्म।
तो Godse का जो गांधी का जो प्रभाव था वो सावरकर से मिलने के तत्काल बाद ही खत्म होना शुरू हो गया और वो पूरी तरह से सावरकरवादी हो गया। उसके जीवन का ध्येय बन गया, मतलब ऐसा कोई भी आ, उसने सावरकर के जीवन को आत्मसात कर लिया अपने साथ।
हम्म।
उसके बाद जब उसके पिता का वहाँ से भी ट्रांसफ़र हो गया तो फिर वो अलग अलग संगठनों में, संघ में भी कुछ दिन वो रहा, कुछ रहा। लेकिन जैसे सावरकर जब रत्नागिरी का प्रतिबंध उनका खत्म हुआ तो उसने संघ को भी ठोकर मार दी, आरएसएस को भी ठोकर मार दी, सबको मार के उनके साथ हिंदू महासभा में शामिल हो गया।
आरएसएस से भी जुड़े थे लेकिन वो निकल गए थे।
हाँ, आरएसएस के बारे में उसने बोला है अदालत में।
हम्म।
यही तो लोगों को समझने की जरूरत है कि आरएसएस, देखिए किसी भी धार्मिक गुरु है उसके लाखों में फॉलोअर्स होते हैं। अब उनमें से कोई अगर हत्यारा है, कोई चोर है, कोई कुछ है, तो उससे उस धार्मिक गुरु को तो आप, अब गांधी के भी कई चेले थे जिन्होंने हिंसा की थी।
हम्म। उस पर भी आएंगे।
तो बात यह है कि Godse संघ में रहा, आरएसएस में रहा, लेकिन जल्दी उसने आरएसएस से उसका मोह भंग हो गया।
हम्म।
उसको ये लगता, उसने अदालत में अपने बयान में कहा है और वो लोगों से भी कहा, जो बाद में लोगों ने पूछताछ में अपनी गवाहियों में कहा है कि Godse को लगता था कि रोज सुबह शाखा लगाते हैं, उसके बाद हम कबड्डी खेलते हैं, शारीरिक अभ्यास करते हैं, बोले इससे थोड़ा कुछ हो जाएगा, हमें तो उग्र होना चाहिए मुसलमानों के खिलाफ और इसके खिलाफ या उसके खिलाफ। तो संघ की नीतियाँ उस समय उस तरह की नीति, संघ एक अलग गैर राजनीतिक संगठन था, तो Godse को लगता था कि मेरा लक्ष्य जो है वो राजनीतिक संगठन से ही पूरा हो सकता है।
हम्म।
तो Godse ने आरएसएस को ठोकर मार दी और जब वीर सावरकर रिहा हुए रत्नागिरी से तो वो उनके साथ शामिल होकर हिंदू महासभा में चला गया। और हिंदू महासभा में वो सिर्फ शामिल नहीं हुआ, हिंदू महासभा में वो एक के बाद एक सीढ़ियां चढ़ता गया और जब वो गिरफ्तार हुआ तब तक वो हिंदू महासभा की राष्ट्रीय कार्यकारिणी का सदस्य था। वो कोई छोटा मोटा नेता नहीं था हिंदू महासभा का, बड़ा नेता था Godse, वो महाराष्ट्र इकाई का महासचिव था।
हम्म।
तो संघ को वो कब का त्याग चुका था। और कई लोग ये चीज जानते नहीं कि उस चालीस के दशक की शुरुआत में और Bharat की आज़ादी तक संघ और हिंदू महासभा के बीच में एक दरार थी।
दोनों की नीतियां बहुत अलग थी।
सावरकर ने भी आ, वही टिप्पणी की थी।
हाँ, और सावरकर, वीर सावरकर, वीर सावरकर और गुरु गोलवलकर के संबंध ये नहीं कहूंगा कटु थे, लेकिन मधुर भी नहीं थे। दोनों के बीच में पत्राचार भी नहीं होता था, क्योंकि गुरु गोलवलकर का मानना मानना था कि हम एक सामाजिक संगठन हैं और हमें सनातनों सनातनियों को और हिंदू समाज को मजबूत करना है।
हम्म।
वो वो इस लक्ष्य के, के साथ चल रहे थे।
सावरकर ने भी ये कहा था कि आरएसएस के कार्यकर्ता की जब मृत्यु होगी तो उस पे उस पे स्तंभ पे लिख,
वो वीर, वो के आर मलकानी ने लिखा है सावरकर को कोट करते हुए कि संघ का जो कार्यकर्ता होता है वो संघ की शाखा में ही जाता है, वहीं पे खत्म हो जाता है।
हाँ, पैदा होता है वहां पे शाखा में जाता है और मर जाता है।
हाँ, वो मतलब हाँ, तो एक रिफ्ट था।
हाँ।
दोनों का लक्ष्य विचारधारा एक थी हिंदुत्व की, इसमें कोई बात नहीं है, लेकिन गुरु गोलवलकर का मानना था कि ये इसका राजनीतिक तौर पर इस्तेमाल हिंदू महासभा नहीं कर सकती और हमको आप ये मत समझो कि हम आपकी कोई युवा शाखा है, हमारी एक अलग आइडेंटिटी है, हम आरएसएस है, हमारी एक अलग विचारधारा आइडेंटिटी है, हमारी एक अलग पहचान है, एक आपकी अलग पहचान है, इसको आप मिक्सअप मत करो।
हम्म। बिल्कुल।
गुरु गोलवलकर का साफ था, तो इस बहुत मधुर संबंध नहीं थे इन दोनों के बीच में। तो अब ये आज के लोग जो नेता हैं वो घालम पेल करने के लिए संघ और सावरकर की विचारधारा को बदनाम करने के लिए सब चीज़ों का इस्तेमाल होता है।
उनके लिए सारे सब सबको एक साथ रखते हैं।
तो इस तरह से Godse जो है वो सावरकर की विचारधारा से प्रभावित था, ना कि संघ की विचारधारा से प्रभावित था, और उसने उसको छुपाया भी नहीं। अब इसमें एक नया मोड़ आता है।
हम्म।
जब भारत आज़ाद हो रहा होता है तो nathuram godse का जो मोहभंग है वो सावरकर से भी हो जाता है। ये उसके लेख, जब मैंने उसके लेखों का अध्ययन किया तो उसके लेख मिलते हैं जिसमें वो सावरकर की नीतियों की आलोचना करता है। सावरकर को एक पत्र लिखा आपटे और ने, Godse ने, जिसमें सावरकर को ताने मारे गए कि आप हमारे अखबार के लिए संपादकीय नहीं लिखते हो, हमारे अखबार का नुकसान हो रहा है, गांधी तो हरिजन के लिए आर्टिकल लिखते हैं, लेख लिखते हैं, संपादकीय लिखते हैं, आप तो कुछ नहीं लिखते हो।
हम्म। हम्म।
फिर जो कार्यकारिणी की बैठक होती है आज़ादी के ठीक पहले, तो हिंदू हिंदू महासभा उसमें तीन बातें स्वीकार कर लेती है कि एक तो तिरंगा भारत का झंडा होगा, दूसरी बात श्यामा प्रसाद मुखर्जी जो है हिंदू महासभा के कोटे से सरकार में, नेहरू सरकार में मंत्री बनेंगे और शामिल होंगे, और तीसरी बात कि हम मुद्दों पे, मुद्दों के आधार पर भारत के निर्माण में हम सरकार के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलेंगे। तो इस बैठक में श्यामा प्रसाद मुखर्जी भी थे, भोपटकर भी थे, भोपटकर भी थे जो समय हिंदू महासभा के अध्यक्ष थे, और श्यामा प्रसाद मुखर्जी भी थे।
हम्म।
तो इस बैठक में तीनों ही बातों का Godse ने विरोध किया। उसने कहा कि नहीं, तिरंगा नहीं होना चाहिए भारत का झंडा, भारत का झंडा भगवा होना चाहिए, ये Godse की सोच थी। उसने कहा श्यामा प्रसाद मुखर्जी को शामिल नहीं होना चाहिए। कार्यकारिणी में विरोध किया कि नहीं हम होना और हम नेहरू सरकार का साथ नहीं दे सकते, ये Godse के विचार थे। लेकिन सावरकर ने तीनों विचारों को नकार दिया और ये तीन प्रस्ताव पारित हो गए उसमें।
हम्म।
Godse इस बात से और राहत हो गया, जब भारत आज़ाद हुआ तो सावरकर सदन जो वीर सावरकर का घर था, उन्होंने उस दिन दो झंडे फहराए। पहला झंडा तो उन्होंने तिरंगा फहराया और साथ में हिंदू महासभा का भी जो हिंदुत्व का हिंदू झंडा जो इसको भगवा ध्वज हम कहते हैं वो भी फहराया।
हम्म।
तो इससे भी Godse नाराज हो गया कि अरे तिरंगा, तो उसने अपने इसमें लेखों में लिखा है, संपादकीय में कि हिंदू महासभा की लीडरशिप थक चुकी है, ये बुजुर्गों के बस का कुछ बचा नहीं है, हिंदू इनके चक्कर में पड़ के मर जाएगा। इस तरह के ताने और कोसने वाली भाषा वो सावरकर के लिए भी लिखने लग गया था।
तो ये जो सा...
तो अंतिम समय में वो सावरकर से भी दूर हो गया। तो उसने खुद अपने बयान में कहा कि मैंने तय कर लिया था कि मैं अपनी किसी भी, जब हमने हिंसा के रास्ते पर चलने का फैसला कर लिया तो हमने तय किया कि जितने ये सावरकर समेत जितने बुजुर्ग नेता हैं इनको हम अपने किसी प्लान की भनक नहीं होने देंगे, क्योंकि ये अब किसी काम के नहीं।
हम्म।
इस तरह की बातें वो बोलने लग गया था।
लेकिन जनवरी के महीने में वो सावरकर के घर के आगे आपटे के साथ जाता है।
हम्म हम्म हाँ जाता है।
अब वो पता नहीं अंदर गए या नहीं गए, या उनसे भेंट थी या नहीं।
नहीं तो उस देखिए देखिए मेरी बात सुनिए, ये बहुत बड़ा षड्यंत्र था नेहरू सरकार का वीर।
वही मैं पूछ रहा हूँ कि ये जो लिंक है, सावरकर को ब्लेम किया गया कि ये इसके पीछे, गांधी के हत्या के पीछे थे, तो वो कहाँ से आया, क्या एविडेंस था?
हाँ हम्म हम्म। देखिए क्या हुआ कि जब ये जब Godse ने जब गांधी की हत्या करी तो Godse और सावरकर, Godse उनका राजनीतिक शिष्य रह चुका, ये तो सारे महाराष्ट्र को मालूम था। Godse कोई छोटा मोटा आदमी नहीं था, ये समझने की जरूरत है।
हम्म।
Godse एक जाना पहचाना चेहरा था, खासकर पुणे और उसके आसपास के इलाके में। और राजनीति के तौर पर मोरारजी देसाई ने लिखा कितनी बार Godse आके मुझसे मिलता था और अपने अखबार की शिकायतें मुझसे, मैं उसके अखबार की शिकायत करता था और वो मुझसे कहता था मेरी जमानत जब्त कर ली मेरे अखबार की आपने ये वो। तो इस स्तर का था, वो गृहमंत्री के साथ, राज्य के गृहमंत्री के साथ बैठता था, तो वो छोटा मोटा कोई व्यक्ति नहीं था।
हम्म।
तो जब सावर जब Godse का नाम आया तो सावरकर का नाम अपने आप आ गया और ये मौका मिल गया हाथ में। तो नेहरू सरकार के कहने पर सावरकर के खिलाफ जाल बिछाया गया।
अच्छा।
तो सावरकर को जाल बिछाने का बिछाने का जो मोहरा बना वो बना दिगंबर बड़गे। वो हथियारों का सौदागर था, उसकी कोई विचारधारा नहीं थी, वो आदतन अपराधी था और पैसों का लालची था। तो पुलिस ने पहले तो उसको मारा भी और ये भी धमकी दी कि तू हत्या में तू भी शामिल है, तू तो पहुंचा ही था मारने के लिए बीस जनवरी को। और पुलिस ने साथ में एक प्रपोजल और रखा कि अगर तुम वादा माफ गवाह बन जाओगे, मतलब अगर तुम हमारे गवाह बन जाओगे तो हम तो तुमको माफ़ी दिलवा देंगे और साथ में तुम जो चाहोगे वो तो मिल जाएगा। तो उसने बोला कि मुझे जीवन आजीवन एक सरकारी घर और सुरक्षा मिलेगी। बोला हाँ मिलेगी। तो ये इस लालच में, और पेंशन मिलेगी? बोला हाँ पेंशन मिलेगी। तो दिगंबर बढ़ गए, सरकारी गवाह बन गया, मादा वादा माफ गवाह। अगर 20 जनवरी का हमला कामयाब होता जो मैंने कहा, तो दिगंबर बढ़ गए गांधी का हत्यारा होता, Godse नहीं। उसी व्यक्ति को सरकारी गवाह बना लिया पुलिस ने इस शर्त पे, और कोर्ट में एक ऑर्डर पारित हुआ जब पहले दिन कि बढ़ गए वादा माफ गवाह बन गया, उसके ऊपर कोई केस नहीं बनता, अब वो सरकार का गवाह है।
हम्म।
तो दिगंबर बड़गे की गवाही के आधार पर सावरकर को घेरने, वीर सावरकर को घेरने की कोशिश हुई। तो बड़गे ने गवाही दी कि मैं Godse और आप्टे के साथ सावरकर के घर गया और नीचे हम मैं रुक गया, ये दोनों ऊपर उनका कमरा था, नीचे सावरकर जी की लाइब्रेरी थी, उनका स्टाफ बैठता था और लोग उसमें आना जाना लोगों का लगा रहता था।
हम्म।
वो मतलब हिंदू महासभा का एक तरह से दफ्तर था, कोई भी आ सकता था, कोई भी जा सकता था। और सावरकर अपने परिवार के साथ पहले माले पर रहते थे। तो इसने कहा दिगंबर बड़गे ने कि हम वीर सावरकर के घर पहुंचे, मैं नीचे माले पर रुक गया, ये दोनों ऊपर गए, इन्होंने आधे घंटे चर्चा की, वो मुझे मालूम नहीं है बंद कमरे में इनकी क्या बातचीत हुई। जब ये सीढ़ियों से नीचे उतर रहे थे तो वीर सावरकर भी पीछे पीछे आए और उन्होंने मराठी में कहा, जिसको मैं हिंदी में बोलकर बताता हूं आपको, कि उन्होंने कहा यशस्वी होकर आना।
हम्म।
अब यशस्वी होकर आना तो वीर सावरकर ये उस समय तो हैदराबाद पे भी हमला करने का प्लान बना रहे थे Godse आपटे, उसके लिए भी बोल सकते हैं।
हम्म।
ये कई राजनीतिक आंदोलन कर रहे थे, उसके लिए भी बोल सकते हैं। अखबार की सफलता के लिए भी बोल सकते हैं। गांधी हत्याकांड से सीधा संबंध नहीं जुड़ा, लेकिन यशस्वी होकर आना एक वाक्य पकड़ के पुलिस ने उसकी गवाही में डलवा के ये साबित करने की कोशिश की कि सावरकर के आदेश पर गांधी को मारने का प्लान बनाया गया। उसके बाद बड़गे ने एक गवाही और दी कि आपटे ने मुझसे कहा है कि तात्या ने कहा, तात्या मतलब वीर सावरकर, कि आपटे ने मुझसे कहा है कि तात्या ने कहा है कि गांधी के सौ वर्ष पूरे नहीं होने देना है, अब हम उसे खत्म कर देना है। तो ये बात तो आपटे कह रहा है ना, बड़गे ने बड़गे को आपटे कह रहा है, आपटे बात मन से भी कह सकता है। भाई मैं कल को कह दूं कि आपने मुझे कहा है कि इसको मारना है, या मुझे फलां ने कहा है कि इसको मुझे मारना है, तो उसके मुंह से तो नहीं सुना ना आपने। तो ये सब कही सुनाई बातों पे इनने केस तैयार किया। और अपनी पुस्तक में ये बात लिखी है मैंने कि जो सीके दफ्तरी थे, सीके दफ्तरी जो सरकारी वकील थे, उन्होंने खुद अमेरिकी कौंसलर जनरल जो था, उनका मित्र था, उसको बताया कि सरकार को मैंने समझाया कि सावरकर पे केस नहीं बनता है, क्यों केस चला रहे हो, हमें केंद्रित ध्यान सिर्फ Godse उसके साथियों पे करना चाहिए, लेकिन सरकार नहीं मानी।
उनसे उन्होंने ये हाँ।
तो ये उसने काउंसलर जनरल ने ये अपने विदेश मंत्रालय अमेरिका को एक चिट्ठी में लिख दिया, वो अभी सार्वजनिक हुई है कुछ साल पहले।
और किसी भी जो गवाह नहीं बने थे, ये जो बचे छह, इनमें से किसी ने भी एक्सेप्ट किया कि
हाँ हम्म नहीं किया। इनको गोपाल Godse का बयान है कि मुझे इसलिए मारा गया कि मैं ये बोलूं कि मैं हत्या से पहले 20 जनवरी के हमले से पहले मैं सावरकर सदन गया था और वीर सावरकर से मिला था। इस बात पे गोपाल Godse की बहुत पिटाई हुई, सबको मारा गया, सबको मजबूर किया गया।
हम्म।
तो सावरकर के खिलाफ कोई केस बन ही नहीं रहा था। डॉक्टर अंबेडकर ने भी कहा, वो तीन बार कार्रवाई देखने भी गए, तो उन्होंने भोपटकर जो सावरकर के वकील थे उनको मिलने के लिए बुलाया और बोला कि मनोहर मुलगांवकर ने लिखा है, जिसको मैं अपनी पुस्तक में जगह दी, उनको कहा कि डॉक्टर अंबेडकर ने मुझसे फ़ोन करके बुलाया कि मिलने आ जाओ।
हम्म।
और मैं मिलने जब उनसे गया तो हम कार में हमारी मुलाकात हुई, तो डॉक्टर अंबेडकर ने कहा कि तुम्हारा जो मुवक्किल है वी डी सावरकर, उनके खिलाफ कोई केस नहीं बनता है, सरकार फंसाना चाहती है। तो भोपटकर ने पूछा कौन फंसाना चाहता है सरकार में, नेहरू? तो डॉक्टर अंबेडकर चुप रहे। तो ये नेहरू का पूरा षड्यंत्र रचा हुआ था कि हमें कैसे भी करके वीर सावरकर को फंसा देना, क्योंकि सावर क्योंकि हिंदुत्व की राजनीति और हिंदुत्व की भावना का उभार हो रहा था। नेहरू को जो हिंदुत्व की बात करने वाले, जो चाहे वो संगठन थे, चाहे वो नेता थे, चाहे वो राजनीतिक दल थे, उन सबको कुचलना था।
सबको लपेटने का उनको मौका मिल गया।
हाँ, और देखिए सावरकर फिर वैसे नहीं रह पाए गांधी हत्याकांड के बाद। उस बहुत बीमार थे, उनको जिस तरह से पुलिस ने लेकर आई और जिस तरह से उनको अपमानित करके कटघरे में बिठाया गया।
एक समय जहां पे उनको भी आज़ादी मिलनी थी, क्योंकि अगर याद हो आपको, जब वो जेल से निकलने के बाद 24 में, 1924 में, 1947 तक वो निगरानी में रहे,
हाँ। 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 नहीं, उन्नीस सौ सैंतालीस तक नहीं रहे, रत्नागिरी में उनका एक समय था, सैंतीस के बाद वो अपने हाँ हाँ, लेकिन लेकिन उनके उन कुल मिला के था कि आज़ाद Bharat में भी उनके ऊपर एक बहुत ही घिनौना आरोप लगाया गया गांधी की हत्या का।
थोड़ा घूमते थे, लेकिन वो पुलिस उन पे नजर रखती थी, वो वही कंटिन्यू रहा। हम्म।
तो सावरकर कभी उससे उभर नहीं पाया। उनकी चिट्ठी भी आती है कि मैं अब संन्यास लेना चाहता हूँ सार्वजनिक जीवन से। वो विक्रम संपत ने अपनी पुस्तक में उसका जिक्र किया है। वो अंदर से टूट गए थे।
हम्म।
उन उनका ये मानना था कि उनके जो शिष्य थे, एक बहुत अच्छा किस्सा बताता हूँ, एक बलवंत गोगटे थे जो सावरकर के शिष्य माने जाते थे, उन्होंने गवर्नर हॉटसन पर गोली चलाई थी, तो वो सावरकर का भी उस पर नाम आया था, वीर सावरकर का।
हम्म।
तो बलवंत गोगटे सावरकर का शिष्य भी थे वीर सावरकर के, और साथ में वो nathuram godse के दोस्त भी थे। बलवंत गोगटे बहुत बड़े स्वतंत्रता सेनानी हुए, बाद में हम पुणे के मेयर बने हुए, तो पुलिस ने उनको भी गिरफ्तार कर लिया था गांधी की हत्या के बाद। तो बलवंत गोगटे को खूब मारा गया। तो बलवंत जो बीबी गोगटे थे, बलवंत वी गोगटे, उनका मुझे इंटरव्यू जो है वो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी के अंदर ऑडियो इंटरव्यू सुनने का मौका मिला। वो मैं उस लाइब्रेरी तक पहुंच गया था ऑनलाइन, तो वो इंटरव्यू मैंने पूरा सुना।
हम्म।
तो बीवी गोगटे उसमें, बलवंत गोगटे उसमें लिखते हैं कि मुझे पुलिस के अधिकारी, सीबीआई के बड़े अधिकारी एक आया और उसने कहा कि तुम ये बोलो कि जो तुमने हडसन को गोली मारी थी तीस के दशक में, गवर्नर हडसन को, वो भी तुमने सावरकर के कहने पे मारी थी।
हम्म।
तो सावरकर आदतन ऐसे अपराध करते रहे हैं, इसलिए गांधी की हत्या भी उन्होंने ऐसे अपने शिष्य से करवाई होगी, हम कड़ियां जोड़ देंगे। तो बोला मैंने पुलिस वालों से कहा कि सावरकर जी का यह मानना है कि हम विदेशी शासक जो है, जो हम पे जुल्म कर रहा है, हम उसके साथ ऐसा कर सकते हैं, लेकिन अपने किसी देश के नेता के साथ नहीं कर सकते। अगर आप विक्रम संपत की पुस्तक पढ़े तो इसमें भी जिक्र आता है कि जब गोपाल कृष्ण गोखले की नीतियों से कुछ लोग नाराज हो गए थे, तो उन्होंने कुछ ऐसे संगठन के लोग थे जो सावरकर के करीबी थे, उन्होंने गोपाल godse पर मतलब हमला करने का प्लान बनाया, जान से मारने के नहीं, उनके साथ हमला।
हम्म।
तब भी वीर सावरकर ने विरोध किया था कि नहीं, हमें अपने जो नेता हैं उनसे नाराज भी अगर हो जाएंगे तो भी हमें उन्हें नुकसान नहीं पहुंचाना है। तो किसी अगर कर्नल वायली को ढींगरा ने सावरकर के, वीर सावरकर के कहने पर मा, मारा था, या हडसन को गोली अगर बीबी गोगटे ने सावरकर के कहने पर मारी थी, या एएमटी जैक्सन नासिक कलेक्टर की हत्या के आरोप में तो सावरकर जी को सजाई हुई काला पानी की, एक काला पानी तो उन्हीं जिसको बलि, अमर बलिदानी अनंत लक्ष्मण कन्हेरे ने मारा था।
हम्म।
तो विदेशी जुल्मी शासकों को मारना अलग बात है, जो सावरकरवाद का विचार था, लेकिन अपने ही नेता को मार देना ये सावरकर की सोच नहीं हो सकती। लेकिन उसके बाद भी उनको इतना प्रताड़ित किया गया, इतने गंभीर उन पर आरोप लगाए गए।
आखिरी में मैं ये जो सबसे महत्वपूर्ण इस पुस्तक का वो है, राजनीतिक षड्यंत्र तो कांग्रेस ने अपने विरोधियों के साथ किया ही इस बहाने से,
हम्म हम्म
ब्राह्मणों के साथ महाराष्ट्र में नरसंहार जो हुआ उनका, चितपावन ब्राह्मणों का, वो एक ऐसा चैप्टर है जो कहीं पे भी नहीं पढ़ाया जाता है, कहीं पे डिस्कस नहीं किया जाता है।
हम्म हम्म बहुत चालाकी से, बहुत चालाकी से छुपाया गया उसको, मतलब
बहुत चालाकी से कितने हजार मरे कितने नहीं, कोई ऑफिशियल रिकॉर्ड्स नहीं, कोई कुछ नहीं।
कुछ भी नहीं है इसमें। देखिए क्या हुआ कि मतलब जैसे मैं आपको बताया किस तरह से चुकी हुई सरकार।
और जैसे आपने एक इंटरव्यू में सही कहा कि फर्स्ट लिंचिंग और जो वो हुआ, हाँ बिल्कुल,
हाँ, वो वीर सावरकर के छोटे भाई नारायण सावरकर के साथ हुई। देखिए Godse को दस दिन तक ये लोग पकड़ नहीं पाए। सारे सबूत होने के बाद, सारे सुराग होने के बाद, मैंने कहा ना कांस्टेबल भी पकड़ लेता, सब कुछ मालूम था इनको, इनने Godse को पकड़ा नहीं। लेकिन Godse ने पाँच बजकर सत्रह मिनट पर गोली मारी तीस जनवरी को गांधी को उन्नीस सौ अड़तालीस में। तो महज तीन घंटे में पूरे Bharat को Godse की जन्मपत्री पहुंच गई थी कि Godse का नाम क्या है, उसका पेशा क्या है, वो जाति में ब्राह्मण है और ब्राह्मण में भी उसकी उपजाति चितपावन ब्राह्मणों की है। ये सारी जानकारी महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और इस तरह के कर्नाटक के इलाकों, उत्तरी कर्नाटक के इलाकों में पहुंचा दी गई थी। और उसी रात से गांधीवादियों की भीड़ ने जो है चितपावन ब्राह्मणों को घरों से निकाल निकाल कर मारना, काटना, उनके घर जलाना शुरू कर दिए। ये एक लंबी फहरिस्त है जिसके रिकॉर्ड दबा दिए गए। और आज भी आप जाएंगे महाराष्ट्र के गाँवों में, आप लोगों से मिलेंगे, लोगों से चितपावन ब्राह्मण से बात करेंगे। मेरे साथ, मेरे साथी ऐसे मुझे मिले हैं जिन्होंने बताया ना सिर्फ चितपावन ब्राह्मण, बाकी सभी मराठी ब्राह्मण थे, उनके साथ क्या हुआ, उनके घरों में किस्से मौजूद हैं, उनकी दादी नानियों ने उनको सुनाए वो किस्से कैसे वो भागे थे। तो खैर इस तरह से ब्राह्मणों का नरसंहार शुरू हुआ और सुबह वीर सावरकर के घर को घेर लिया गांधीवादियों की भीड़ ने। तो सावरकर के घर में तो बहुत ज़्यादा तोड़फोड़ नहीं कर पाया क्योंकि जैसे तैसे मामला वहाँ पुलिस पहुँच गई थी। लेकिन शिवाजी पार्क में जहाँ वीर सावरकर रहते थे, उसके घर के पीछे डॉक्टर नारायण सावरकर रहते थे, थोड़ी दूरी पर। डॉक्टर नारायण सावरकर स्वतंत्रता सेनानी थे और एमबीबीएस अच्छे डॉक्टर थे वो। उनके घर पे हमला किया भीड़ ने, पत्थर फेंके और अंदर दाखिल हो गई भीड़।
हम्म।
और किसी जैसे चोर डाकू को खींच कर जब भीड़ लेकर आती है तो ऐसे डॉक्टर नारायण सावरकर को घसीट कर सड़क पर लाया गया। और गांधीवादियों की भीड़ ने तब तक उन पर पत्थर बरसाए जब तक कि उन्हें उसने उन लोगों ने उसको मरा हुआ समझ नहीं लिया। तो आज़ाद Bharat की जो पहली मॉब लिंचिंग होती है वो नारायण सावरकर के साथ होती है। और मॉब लिंचिंग का पहला शिकार कोई बनता है तो सावरकर परिवार बनता है। और इसको वो कभी उबर उबर नहीं पाए इन चोटों से। उसके बाद डॉक्टर नारायण सावरकर की कुछ महीनों बाद मृत्यु हो गई। तो ये गांधीवादियों का ये सच है जो हमसे छुपाया जाता है। और इसकी अगर कोई बात करता है तो आप फिर Godse के समर्थक हो जाते हैं, आपको फ्रिंज बोल दिया जाता है, आप पे लेबलिंग की जाती है, आपके ऊपर मुहर लगाई जाती है। इस तरह का व्यवहार आज भी हो रहा है।
प्रखर जी, वैसे तो इसमें पैंतीस चैप्टर हैं और पैंतीस के पैंतीस मतलब अगर हम बात करें एक एक चैप्टर पे एक एक घंटे की वार हाँ वार्तालाप हो सकती है।
अगर मैं सभी बता दूंगा तो मेरी पुस्तक फिर पढ़ेगा कौन?
तो अभी ये बहुत ही संक्षिप्त में हमने ये थोड़ा थोड़ा करके कवर किया है।
जी जी जी,
आ, आप यहाँ पे आए, इतना समय निकाला, बहुत बहुत धन्यवाद सर।
आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.